Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Tumre और आप लोग को पता ही है क्या पढ़ाने आता हूं, Chemistry, class 11 की Chemistry, ट्वेल्थ भी होती है लेकिन आज बात है class 11 की Chemistry. सर क्या चल रहा था, एक बढ़िया सा लेक्चर खत्म किया था, आज एक और नए लेक्चर पे। Sir chemical bonding NCERT solution part two, part two sir, part two. Part one हो गया क्या सर? हाँ कल हो गए थे ना दस क्वेश्चन, आज है क्वेश्चन नंबर इलेवन से चालू। ठीक है सर, मजा आएगा, मजा आएगा। और मैंने कल आपका कमेंट भी देखे थे, बढ़िया थे, मजा आ रहा था मेरे को। कुछ लोग ने आंसर्स भी करे थे, लेकिन अभी भी चाहता हूं और लोग जाइए पूरा देखिए और सब लोग लिख दीजिए आंसर्स। सर एक बार अगर आंसर्स आ जाते हैं फिर भी दो आंसर, पता तो चलेगा आपको याद है क्या नहीं, पता तो चलेगा मैंने कितने अच्छे तरीके से पढ़ाया है। सर आप लोग कमेंट देते हो ना, उसका ये सीधा सीधा सिग्निफिकेंस जाता है मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आया है कि नहीं। और अगर आप कमेंट नहीं करते हो तो सर मेरा समझ में नहीं आ रहा है क्या, कर दो ना, मेरे को भी अच्छा लगेगा ना, नहीं तो आपको पता है ना भैया डंडा उड़ जाता है मेरा। फिर कुछ लोग कहते हैं मारोगे कैसे, तो भाई कभी तो मिलोगे, जब मिलोगे तब देख लेंगे, डायरी में नोट हो रहा है एक एक का नाम। ठीक है <coughs> चालू कर दें सर, कर दो ना सर, कर दो ना, कर दो ना, ये लो तो सर कर दिया। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आ जाओ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। और अगर आपको याद हो तो जब मैंने आपको रेजोनेंस पढ़ाया था, रेजोनेंस में यह पूरा करवाया था। <coughs> उन्होंने बोला explain the important aspect of resonance with reference to the CO3 minus two. Sir वो कह रहा है इसको बताते हुए थोड़ा रेजोनेंस को एक्सप्लेन कर दो। हमने कहा ठीक है सर कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। मैंने कहा पहले तो इसका डायग्राम बनाओ, पहले तो इसका डायग्राम बनाओ। सर देखिए कार्बन है, तीन ऑक्सीजन है, ये आ गया एक सिंगल बॉन्ड से, ये सिंगल बॉन्ड से, ये दिख रहा है। और सर ये तो सिंगल बॉन्ड है तो ऑक्सीजन तो सेटिस्फाई नहीं हुआ है, तो ऑक्सीजन सेटिस्फाई नहीं हुआ तो कहीं से इसने इलेक्ट्रॉन चुरा लिए, पॉकेट मार ली किसी की, इसीलिए इसके ऊपर टू माइनस लिखा है। दिख रहा है? हाँ सर ये दिख रहा है सर, दिख गया, दिख गया, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। सर आप इसकी डिजाइनिंग क्यों कर रहे हो? मैंने कहा मन कर रहा था। सर आपका मन बड़ा इधर उधर होता है। मैंने कहा ठीक है ना। अब सर समझो, अब पता क्या होता है, किसी के ऊपर भी नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज टेंशन का काम करते हैं सर। सर बोझ है। ये लोग कहते हैं यार नहीं यार हमको पॉजिटिव नहीं चाहिए, ये कहते हैं अरे यार हमको भी नेगेटिव नहीं चाहिए। ये लोग बोलते हैं भाई ये बढ़िया बिंदास आदमी है, देख रहे हो डबल बॉन्ड लेके बैठा बढ़िया। तो फिर ये रोने लगा, मचल गया नीचे। मतलब ये हुआ कि मान लो मैं मार्केट गया था और ये मचल गया बीच में, बीच मचल के कह रहे मेरे को चाहिए डबल बॉन्ड, मेरे को चाहिए। इसने कहा भाई ले ले, लेकिन ऐसा नौटंकी तो मत कर। ये भी जानता था अगर घर में नौटंकी करूंगा देगा नहीं वो। तो भैया उसने वही मार्केट में उसको एक इलेक्ट्रॉन इधर दे दिया बॉन्ड। जब ऐसे दिया तो स्ट्रक्चर देखो कितना ब्यूटीफुल बन गया, ब्यूटीफुल बन गया सर, एक नंबर, एक नंबर।
ये देखो आप, आहा, डबल बॉन्ड आ गया, कैसा ब्यूटीफुल दिख रहा है। हम्म सर, लेकिन फिर से नाटक हो गया। मैंने क्या सर, अब इसके ऊपर नेगेटिव चला गया, जाएगा ही, सीधी सी बात है, और इसके ऊपर भी था। अब भैया दूसरे दिन ये फिर मार्केट गए, इसने सोचा यार पहले उसके पास था फिर उसके पास आ गया, मैं भी यही टेक्निक अपनाता हूं जो भाई ने अपनाई थी, कौन सी वाली, मचलने वाली। तो ये मचल गया बहुत जम के, कहता भैया मेरे को भी चाहिए। ये देखो, तो सर जब डायग्राम फिर से बना तो पता चला भैया अब भाई के पास आ गया, ये देखो, ठीक है। और फिर अब इनके पास माइनस माइनस आ जाएगा, किसी और से बनाएंगे सर, अच्छा लगता है। हम्म तो सर कार्बोनेट के ये तीन स्ट्रक्चर्स थे, कार्बोनेट के ये तीन स्ट्रक्चर्स हमें देखने को मिले, ये तीन स्ट्रक्चर, ये वाला, ये वाला और ये वाला। अब भैया पब्लिक ये बोलती है सर पेपर में कौन सा बना के आएंगे, पेप, पेपर में कौन सा बना के आएंगे, पहला वाला, दूसरा वाला और तीसरा वाला, कौन सा बना के आएंगे सर ये तो बताओ आप हमको। हमने कहा भैया बता देंगे, बता देंगे, टेंशन की बात कुछ मत लो, सब करवाएंगे, सब होगा, टेंशन की बात कुछ भी नहीं है, सब मिलेगा भाई, सब मिलेगा। सर पेपर में क्या बनाएंगे पहले समझो सर। सर अब बॉन्ड क्या हो रहा है, यहां से यहां आया, यहां से यहां गया, फिर यहां से यहां। अब क्या होगा, जैसे ये इधर जाएगा ये भी मचल गया, ये कहता इन लोगों ने मुझसे छुड़ा लिया मचल के, अब मेरी बात है, फिर यह जाएगा, फिर यह जाएगा, फिर यह जाएगा, मतलब ये रोटेशन चलता रहेगा एक के बाद एक के बाद। मतलब वो जो डबल बॉन्ड है ना सर, वो किसी एक व्यक्ति की प्रॉपर्टी नहीं है, वो प्रॉपर्टी सबकी है, सबके पास इक्वली डिवाइडेड हो रहा है। और सर वो क्या है, वो बॉन्ड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। क्या डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है सर? बॉन्ड, मतलब मूवमेंट ऑफ, मूवमेंट ऑफ बॉन्ड हो रहा है। सर मजा नहीं आ रहा है सर, सर ये मूवमेंट ऑफ बॉन्ड लिखने का कोई तरीका है क्या? बॉन्ड किससे बने सर? इलेक्ट्रॉन से। ओके सर, तो बढ़िया तरीके से लिखते ना, मूवमेंट, स्पेलिंग ही भूल गया मैं, चलो मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। तो उन्होंने कहा ठीक है सर इलेक्ट्रॉन तो अच्छा है क्योंकि बॉन्ड किससे बनता है, इलेक्ट्रॉन से, लेकिन सर मूवमेंट वर्ड अच्छा नहीं लग रहा है। तो, तो मैंने कहा भाई तुम्हारे अच्छे के लिए थोड़ी करूंगा सब। उन्होंने कहा सर प्लीज प्लीज, तो लीजिए सर बहुत तगड़ा नाम, Delocalisation of electron. Sir delocalisation of electron का मतलब एक जगह पे वो इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, वो इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, और कहां पर मूव कर रहे हैं कि सबको बराबर मात्रा से स्टेबिलिटी दी जाए। सर जब भी आप याद रखिए कभी भी ऐसा हो कभी भी ऐसा हो, क्या हो, कभी भी <clears throat> कभी भी क्या होना है पहले बता तो दो। <clears throat> कभी भी एक स्ट्रक्चर कभी किसी मॉलिक्यूल को अगर एक्सप्लेन नहीं कर पाता तो वो कई सारे स्ट्रक्चर्स बनाता है, और इन सारे स्ट्रक्चर्स को बोला जाता है बेटा resonating structures. All three structures, all these three structures, structures are known as, are known as resonating structure. क्या कहेंगे इनको? Resonating structure. बात समझ गए? और रेजोनेंस की डेफिनेशन क्या बताई? Delocalization of electron in a molecule is known as, is known as क्या बोलोगे? रेजोनेंस। क्या बोलेंगे? Is known as resonance. ये बात आपको पता होनी चाहिए। इसको यहीं रहने दो, इनको ले चलो ऊपर जरा। Is known as ये समझ पा रहे हैं ऊपर? कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। अब सर लेकिन फिर भी सर पेपर में क्या इतना सारा बनाना पड़ेगा, कोई एक स्ट्रक्चर नहीं है? मैंने कहा है सर, एक स्ट्रक्चर है जो इनका सबका पप्पा है, इन सबका मेन स्ट्रक्चर है सर। देखिए कैसे, उसने बोला सबके पास सिंगल बॉन्ड तो है, टेरेन टेरेन। और अब आपने देखा है सर, सर खुद सोचो, पहले डबल बॉन्ड यहां था, फिर यहां था, फिर यहां था, फिर यहां था, फिर यहां था। अगर ये बहुत तेजी में डबल बॉन्ड घूमेगा सर, जब बहुत तेजी में घूमता है तो आपको क्या दिखेगी? डिस्क। आपको लगेगी डिस्क। डिस्क मतलब हर जगह है। पंखे को देखो, पंखा जब बहुत तेजी में घूमता है आपको डिस्क लगती है। तो उसने बोला भैया ऐसा समझ लो, ऐसा समझ लो। इसको थोड़ा ऊपर कर दें, डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है मेरे को। हम्म हम्म ये ये सर सिंगल बॉन्ड सब पे है। कोई बोलता है ये वाला स्ट्रक्चर दिखाओ तो कहता है देख डबल बॉन्ड यहां लगा है। हाँ, कहता है ये दिखाओ तो कहता है देख डबल बॉन्ड यहां लगा है। कोई कहता है ये दिखाओ तो कहता है डबल बॉन्ड यहां लगा है। मतलब ये डबल बॉन्ड तीनों जगह पे है। अब तीनों जगह पे कैसा है? बराबर मात्रा में बटा हुआ है। कोई बोले भैया यहां दिखाओ तो ये रहा, ये ये रहा। इसी को कहते हैं सर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, इसको कहते हैं रेजोनेंस हाइब्रिड। सर ये इसका मेन स्ट्रक्चर होता है, रेजोनेटिंग या रेजोनेटिंग हाइब्रिड। यही मेन स्ट्रक्चर है जो तीनों स्ट्रक्चर्स को सेटिस्फाई करता है और तीनों स्ट्रक्चर को समझाने का काम करता है। तो ये सर क्या होता है, इसी को कहा जाता है रेजोनेंस, जो अपन ने कार्बोनेट के माध्यम से समझा दिया। किसके माध्यम से समझा दिया? कार्बोनेट के माध्यम से।
एक बात हमेशा याद रखना, रेजोनेंस के अंदर हमेशा सिर्फ इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग होती है। किसकी शिफ्टिंग होती है? इलेक्ट्रॉन्स की। कभी भी जो एटम्स हैं उनकी पोजीशन को मत बदलना। देखो इसमें भी ऑक्सीजन अपनी अपनी जगह पे ही है, सब अपनी अपनी जगह पे है, सिर्फ कौन मूव कर रहा है? इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन ही मूव करते हैं। कभी अगर आपने एटम को इधर उधर हिलाया मतलब आपका गया, फिर वो रेजोनेंस नहीं होगा। यह बात हमेशा याद रखना सर, यह बात हमेशा याद रखना, हमेशा इस बात को याद रखेंगे, हमेशा ये बात आपके जहन में होनी चाहिए। कोई दिक्कत? चलो फटाफट नोट डाउन करो। ये था अपना आज का बहुत बढ़िया सा। जल्दी, ये पहला क्वेश्चन की शुरुआत हुई है, पहला क्वेश्चन बढ़िया चल रहा है, पहला क्वेश्चन बढ़िया चल रहा है, है ना? ठीक है ठीक है ठीक है, जल्दी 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 हो गया। चलो टेरेन टेरेन, <coughs> ये क्या बोल रहा है सर? हाँ, H3PO3 can be represented by structure 1 और 2 shown below। ये 1 में और 2 में, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, ओके ठीक है, 1 में भी शो कर रहा है, 2 में भी शो कर रहा है, ठीक है। Can these two structures can be taken as canonical form of the resonance hybrid? वो कह रहा है क्या ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है क्या? वो कह रहा है क्या ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है कि नहीं है, ये कहना चाह रहा है। Of the resonance represented, if not give reason for the same. हाँ मेरे हिसाब से आपको क्या लगता है, है कि नहीं है? मैं अगर बोलूं कि नहीं है, नॉट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, तो कैसा रहेगा? कैसे आप जस्टिफाई करोगे कि नहीं है सर? सर एक ही तो है, बढ़िया सा तो दिख रहा है, क्यों नहीं है? मैंने कहा सर अब भी मैंने आपको पिछले में ही बताया, मैंने कहा सर इलेक्ट्रॉन से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो, ध्यान से देखना सर, बहुत ध्यान लगेगी इसमें कि आप देखो अभी ये फॉस्फोरस और हाइड्रोजन ऊपर थे, मतलब बॉन्ड किसने बनाया था? फॉस्फोरस ने बनाया था हाइड्रोजन के साथ, बनाया था कि नहीं बनाया था? और इधर देखो सर, इधर वो एटम हट गया, वो कहां आ गया? नीचे आ गया। मैंने कहा था कभी भी एटम अपनी पोजीशन चेंज नहीं करते हैं। यहां पर किसकी पोजीशन चेंज हो गई? एटम्स की। और अगर एटम्स ने एटम्स ने पोजीशन चेंज कर ली, अगर एटम्स ने पोजीशन चेंज कर ली तो रेजोनेंस नहीं है, तो रेजोनेंस नहीं है। ये बात याद रखना, 101% ये बात को याद रखना है। तो सर ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स नहीं है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स नहीं है। देख लो एक बार जल्दी देख लो, एक बार जल्दी देख लो, 101% देख लो, जल्दी देख लो, जल्दी जल्दी देखो, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। देखो चलो अब इसको हटाते हैं, देखते हैं भैया भाई साहब ने क्या लिख के रखा है, कुछ तो लिखा होगा। चलिए अभी तो इसमें नहीं दिया, लेकिन आप लोग खुद मेंशन कर दीजिएगा कि भैया एटम्स ने पोजीशन चेंज कर ली, इसीलिए ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स नहीं है। क्योंकि भैया एटम्स क्या कर सकते हैं, रेजोनेंस की कंडीशन क्या थी, मैंने अभी आपको बताया रेजोनेंस की कंडीशन क्या थी, एक बार बताओ सर। इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है, डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। हाँ अरे नहीं मानेगा, ठीक है, डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, डीलोकलाइजेशन ऑफ एटम नहीं होता है। इस बात को 101% मान के चलेंगे अपन, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, इस बात में कोई भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। अगर गड़बड़ हो गई तो समझ लो फिर तो लग गई अपने लंका, फिर तो अपनी लंका लग गई है। चलिए इसका एक बार स्क्रीनशॉट लो जल्दी, लो जल्दी, एक बार क्लियर कर दूं, चलो ठीक है, पक्का बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। चलो बढ़ जाए 13, ये लो सर। सर क्या क्वेश्चन है देख तो ले अपन। Write the resonance structure of this. अरे सर ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन दे दिया, ये अपन को हराएगा क्या? अरे ये क्या हराएगा, देखो सर, सर रेजोनेंस तो आपने बढ़िया पढ़ा दिया है, कैसे? ठीक है चलो सल्फर की बात कर ले सर। सर SO3 है ना पहले, लो लिख लेते हैं, लिख लेते हैं पहले SO3 की बात हो रही है। चलो आ जाओ, सल्फर, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन। सर आप देखो इसके पास होते हैं 6 इलेक्ट्रॉन, ये देखो, ठीक है, सल्फर के पास भी 6 होते हैं। तो भैया पहले तो वो डबल बॉन्ड बनाता है ऊपर ऐसे, अब क्या करेगा भैया, ऑक्सीजन को कहां से देगा, तो वो ऑक्सीजन को सल्फर के पास होते हैं 6, तो एक लोन पेयर वो इस ऑक्सीजन को देता है और एक लोन पेयर वो इस ऑक्सीजन को देता है। दिखा के नहीं दिखा? इस तरीके का स्ट्रक्चर तैयार करता है कौन सर, SO2। अब अब भैया आप लोग जानते हो मार्केट में मचल जाएगा कोई, कौन मचल जाएगा सर, ऐसी बात कही थी आपने, कौन मचल जाएगा सर, ये वो एक ही तो है, ये ऑक्सीजन मचल जाएगा, मेरे को डबल बॉन्ड चाहिए, मेरे को डबल बॉन्ड चाहिए। अब सल्फर बेचारा क्या करे भाई, सबसे उसको बना के चलना है, किसी को धोखा नहीं दे सकता। तो उसने कहा ठीक है भाई तू ले ले डबल बॉन्ड, ये ले। फिर ये बोलता है कि चल मेरे को दे दे भाई लोन पेयर दे दे मेरे को, ये लोन पेयर दे दिया। अब फिर थोड़ी आगे गए, दूसरे मार्केट में गए तो भैया दूसरा भाई मचल गया। कौन मचल गया दूसरा भाई?
कौन मचल गया? दूसरा भाई कौन है सर? ये वाला मचल गया। कहता भाई तुमने उसको दे दिया, हमें नहीं दे रहे हो। तो उसने कहा भैया यार ऐसा नहीं है, लो भाई तुम भी ले लो यार, सब लड़ लो इसी सब बातों पे। तो ये देखो इसके पास चला गया ऑक्सीजन और इधर हो गया सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड नहीं मतलब वो लोन पेयर वाला सिंगल ही है वो तो ये। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है भैया सल्फर डाइऑक्साइड का, सल्फर ट्राइऑक्साइड का। एक बार डबल बॉन्ड कहां दिख रहा है? यहां पे। एक बार कहां दिख रहा है? यहां पे। और एक बार कहां दिख रहा है? यहां पे। दिखा क्या नहीं दिखा? जी सर दिखा। और इनडायरेक्टली आपने देखा हो तो ना तो ऑक्सीजन बदले हैं ना सल्फर बदले हैं, बस बॉन्ड्स की जगह चेंज हो रही है। तो इसमें हो रहा है डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। मैंने हमेशा बोला है sir, delocalisation of, delocalisation of electron, जिसको अपन कहते हैं रेजोनेंस। क्या कहते हैं सर जी? रेजोनेंस। पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए नोट डाउन करिए, फिर बात करेंगे NO2 पे, फिर बात करेंगे अपन NO2 पे। जल्दी करेंगे, जल्दी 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 करो, जल्दी करो, हो गया। चलो अब बारी NO2 की। टेरेन टेरेन, चलो सर <coughs> चलो नाइट्रोजन है, साथ ही साथ दो ऑक्सीजन है, ठीक है। हम जानते हैं सर ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? छह, ये। और नाइट्रोजन के पास सर, सर नाइट्रोजन के पास होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन, हम्म हम्म पांच होते हैं आखिरी में। अब देखो क्या होता है सर, ये पहले तो डबल बॉन्ड शेयर कर लेता है, ये देखो ऐसे डबल बॉन्ड। अब भैया ये कहता है भाई क्या करोगे मेरे को दे दो। अब भैया ये डबल बॉन्ड तो नहीं बनाता, ये इसको अपना लोन पेयर डोनेट कर देता है। क्या डोनेट कर देता है? लोन पेयर, क्योंकि सर पांच बॉन्ड वो नहीं बना पाता, वो मैक्सिमम बनाता है तीन बॉन्ड। नाइट्रोजन जो है वो मैक्सिमम कितने बॉन्ड बनाता है? तीन, क्योंकि उसके पास क्या होता है डी ऑर्बिटल खाली नहीं होती तो वो अपनी वैलेंसी को बढ़ा नहीं सकता, इसीलिए तो जो डायग्राम बनता है, अभी आपको इतना अप्रोप्रिएट नहीं दिख रहा होगा, ये मैंने ऐसा बनाया, इसका डायग्राम देखो ये कितना बढ़िया दिखेगा, इस तरीके से होता है ऐसा ये। अब उसके बाद आप जानते हो क्या हुआ होगा, आप सब जानते हो क्या हुआ होगा, है ना? रोने लगा होगा कोई मार्केट में, कौन रोया सर इस बार, कौन रोया होगा इस बार? सर ये ऑक्सीजन रोया, कहता मेरे को डबल बॉन्ड चाहिए, तो भैया दूसरे वाले ऑक्सीजन ने बोला दे दो यार भाई, बेरोजगारी, वो क्या हो रहा है कि भैया मार्केट में अपना नाम खराब हो रहा है, मजा नहीं आएगा। तो ये दो स्ट्रक्चर बन गए भैया, इनको फिर कहते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो किसी की पोजीशन चेंज नहीं करिए, सिर्फ कौन चेंज हुआ है सर? डबल बॉन्ड, ये फिर ये कहां चले जाएगा, इधर, तो यही बन जाएगा। फिर इधर इस तरीके से ये लोग चेंज करते रहेंगे, इसी को कहते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं इनको, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? याद रखिए मोस्ट ऑफ द टाइम वो तीन बॉन्ड ही बनाता है, अनटिल एंड अनलेस कभी ज्यादा जरूरत ना पड़े तो, अनटिल एंड अनलेस कभी ज्यादा जरूरत ना पड़े तो वो भैया सिर्फ तीन बॉन्ड ही बनाएगा। चलो आगे बढ़ो जल्दी, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आ जाओ। चलो हटा दूं, ठीक है सर। नेक्स्ट क्या है? अरे सर ये तो और ब्यूटीफुल है, NO3 माइनस, आ जाओ, एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन, ठीक है। अब ध्यान से देखना सर, <coughs> ये हो गए, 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 और इसके बाद ये रखा है। अब देखो सर, पहले तो इसने इससे डबल बॉन्ड बना लिया, ठीक है, फिर इसने इससे डबल बॉन्ड बना लिया, दिखा। अब इससे इसने सिंगल बॉन्ड बना लिया, बना लिया। अब ये ऑक्सीजन गुस्से में बैठा है, मैंने कहा क्या हो गया भाई, पहले बताओ तो। कहता भाई उनसे तो आपने डबल डबल बॉन्ड बनवा लिया, मेरे तो सिंगल बैठा हूं, मेरा क्या होगा, मुझे तो एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो उसने कहा भाई किसी बगल वाले का चुरा ले, पॉकेट ही तो मानना, कोई बगल से जाएगा धीरे से उसकी जेब उचका लेना। तो कोई बगल से गया, उसने धीरे से जेब उचका ली, उसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, माइनस चार्ज, क्योंकि किसी की पॉकेट ली है उसने, इसलिए तो एक माइनस आ गया तो एक इलेक्ट्रॉन आ गया, एक इससे ले लिया था तो बराबर हो गए। तो इस तरीके का अरेंजमेंट दिख रहा है। अब मैं इसको नॉर्मल अरेंजमेंट में बताऊंगा। ये मैंने आपको पूरे इलेक्ट्रॉन्स के साथ बताया है, ये मैंने आपको पूरे इलेक्ट्रॉन्स के साथ बताया है। अब मैं इसको नॉर्मल वे में दिखा रहा हूं आपको कि जब सिर्फ आपको स्ट्रक्चर दिखेगा, ये नाइट्रोजन, एक डबल बॉन्ड यहां, सर एक जगह वो लोन पेयर देगा क्योंकि पांच बॉन्ड बन जाएंगे, एक जगह वो लोन पेयर देगा, मैंने गलत कर दिया, मैंने कहा दो जगह नहीं बनाएगा भाई, ये ये नहीं बनाएगा, देखो देखो ये गलती हो गई, यहां इसके पास ये था ना, ये इसको लोन पेयर देगा। मैंने अभी आपको बोला पांच बॉन्ड तैयार नहीं करेगा वो, पांच बॉन्ड तैयार करेगा तो उसको दिक्कत हो जाएगी। मैंने अभी कहा ना पांच बॉन्ड तैयार नहीं करेगा, वो लोन पेयर देगा। तो ये लोन पेयर दिया, तो ये देखो, और इधर पे क्या है, सिंगल बॉन्ड, और उस पर क्या चार्ज है, माइनस चार्ज है। तो इस तरीके का अरेंजमेंट इसको देखने को मिलेगा। इसको थोड़ा छोटा करो, क्यों सर छोटा क्यों कर रहे हो? क्योंकि अभी बताता हूं ना मैं आपको छोटा क्यों कर रहा हूं।
हाँ अब देखो, अब देखो जरा इसका, अब इसका दूसरा, आपको पता है रोने लगा होगा कौन? हाँ सर मैं समझ गया कौन रोया होगा, ये रोतले लोग बहुत हैं सर यहाँ। चलो तो कौन रोया सर? ये रोया, ये रोया कि मेरे को डबल बॉन्ड चाहिए, तो उसने कहा ले भाई ले ले, डबल बॉन्ड ले लिया। अब भैया क्या हुआ, ये सिंगल बॉन्ड, चलो इसने बोला भाई मेरे को लोन पेयर दे दो, ले लो, इसने लोन पेयर ले लिया। अब भैया के पास क्या जाएगा, नेगेटिव वाला, तो वो बोला ये लो, वो माइनस आ गया। अब भैया थोड़ी देर बाद आपको पता है ये रोएगा, ये कहेगा यार सर आपने हमको फंसा दिया, थोड़ा हमें भी तो चेंजेस करवाओ, हमें भी तो लगना चाहिए कि हमारा कुछ फायदा हो रहा है। तो इनने कहा ठीक है चलो आपका फायदा भी करवा देते हैं। चलो इनने कहा तुम्हारा फायदा भी करवा देते हैं, देखो आप कोई अच्छा कलर लेंगे, लो। तो ये नाइट्रोजन आया, इसने कहा हमें चाहिए डबल बॉन्ड, इनने कहा लो ले लो डबल बॉन्ड। अब ये ऊपर वाला बोलता भैया हमारे पास पहुंच जाएगा कौन सा चार्ज, नेगेटिव चार्ज, और भैया इधर देखे तो इसके पास क्या पहुंच गया, लोन पेयर। देखो सर सिर्फ इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग हुई है, ध्यान से देखोगे तो इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग है, देखो ये इधर शिफ्ट हुआ, दिख रहा है, और फिर उसके बाद ये जो आया, सॉरी रिवर्स हुआ है, इधर हुआ है, इधर शिफ्ट हुआ है, और फिर इधर आया तो ये कहां शिफ्ट हुआ है, इधर शिफ्ट हुआ है। देखो हाँ हाँ बिल्कुल सर बिल्कुल, ये तीनों को कहेंगे फिर से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, क्योंकि यहां हो गया डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, इसको कहेंगे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। क्या कहेंगे सर, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ये तीनों स्ट्रक्चर्स मैंने आपको बना के दिखा दिए हैं, ठीक है। इस पे ही माइनस, इस पे ही माइनस, उस पे ही माइनस। उनने वही बोला था रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बना के दिखाइए, उसने अपन से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर या फिर हाइब्रिड नहीं बोला था, नहीं तो मैं हाइब्रिड भी बना देता। उसने मुझसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बोले थे, इसलिए मैंने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बता दिए, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। क्लियर है पक्का? चले आगे वाले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 14 चलें क्या? चले क्वेश्चन नंबर 14, चलो आ जाओ। हो गया ना स्क्रीनशॉट? पक्का ना? पक्का के नहीं? पक्का के नहीं? पक्का के नहीं? ठीक है ना, चलो आ जाओ। क्या बोल रहा है? Use Lewis symbol to show electron transfer between the following atom to form cation और एनायन। लो भाई ये तो इतना आसान क्वेश्चन दे रहा है ना, क्या बताऊं मैं आपको। मैं ये पूरा नहीं कराऊंगा भाई, आखिरी वाला आप लोग के लिए छोड़ूंगा। क्यों क्यों सर ऐसा क्यों? भैया ये बहुत आसान क्वेश्चन है यार बेटा, बेटा बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलो अब देखो के और एस में क्या होगा जरा समझिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन होता है, थोड़ा समझने की कोशिश करना। सल्फर जो होता है ना, सल्फर के आखिरी में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं तो पहले तो वो पता लगाओ। सर सल्फर के आखिरी में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब कैसे पता? सर सल्फर 16 होता है, One s two, two s two, two p six, three s two, three p four. अब ध्यान से देखिए, दो और चार क्या होता है? छह होता है। कितना होता है? छह होता है। तो सर छह हो गया। कितने होते हैं सर? छह होते हैं। तो अब ध्यान से देखिए, छह, उसको कितने चाहिए भैया कंप्लीट करने के लिए? दो चाहिए। कितने चाहिए? दो। तो यहां पर एक के हो गया। सर पोटेशियम के आखिरी में क्या होता है सर? सर एक इलेक्ट्रॉन होता है। अल्कली मेटल है, अल्कली के मेटल के में एक ही होता है। चेक करके देख लो, चेक करके देख लो, उन्नीस है। One s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s one. तो ये देखिए आखिरी में कितने हैं? एक ही है कि नहीं है? तो यही तो मैं कह रहा था, आखिरी में कितने हैं? एक है। हाँ हाँ, आखिरी में कितने हैं? एक ही इलेक्ट्रॉन है सर। लेकिन सल्फर को तो दो चाहिए है, सल्फर को तो दो चाहिए है, तो ये एक ही देगा तो सात ही होगा, मतलब एक और क्या आएगा? हाँ एक और क्या आएगा, दिखा, ये देगा एक, ये देगा एक। जैसे ही एक देंगे तो सर ये के हो जाएगा क्या? पॉजिटिव। और सल्फर के पास कितने हो जाएंगे सर? सल्फर के पास कितने हो जाएंगे? दो, चार, छह, दो, आठ। तो ये हो जाएगा माइनस टू, और ये कितना हो जाएगा? फिर से ये हो जाएगा के प्लस। अब आप जानते हो दो प्लस हो जाएंगे तो टू के प्लस हो जाएगा और ये माइनस टू हो जाएगा। तो सर इसको ऐसा लिख सकते हैं टू के प्लस, और यहां पर हो जाएगा एस माइनस टू। और जब इसका बॉन्ड बनेगा, बॉन्ड बनेगा तो दो के हो जाएंगे ना, तो इसका फॉर्मूला होगा के टू एस। क्या हो जाएगा सर? के टू एस। इस तरीके से ये बनेगा सर। इस तरीके से आपको सबको दिखाना पड़ेगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है सर, इसमें है ही क्या, इसमें है ही क्या? बल्कि मैं तो चाह रहा था एक ही करवाऊं, बाकी आप ही करोगे, लेकिन मैंने कहा चलो एक और करवा देता हूं, आप लोग के लिए अच्छा है, एक और करवा देता हूं। जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो। इससे आसान तो कुछ भी नहीं होता है, इससे आसान तो कुछ भी नहीं होता है। जल्दी करो फटाफट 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 जल्दी बढ़े आगे। नेक्स्ट क्या है? कैल्शियम एंड ऑक्सीजन। चलो सर एक बात बताऊं, बताओ सर। सर जो सल्फर था ना वही ऑक्सीजन फैमिली का भी है, तो भैया ऑक्सीजन के पास भी कितने होते हैं? छह। ठीक है सर कैल्शियम के पास कितने होते हैं? सर कैल्शियम है अल्कलाइन अर्थ मेटल, इसका एटॉमिक नंबर होता है बीस। मैं कहता हूं भाई ज्यादा कंफ्यूजन हो फट से लिखो, ये देखो आखिरी में क्या लिखा है, four S two, four S two का मतलब दो, फोर एस टू का मतलब दो, फोर एस टू का मतलब दो। अब जब दो है तो क्या होगा सर? सर दे दो, दे दो, दे दो, सर दोनों दे देगा क्योंकि उसको दो की जरूरत है। कितने दे देगा? दो। देखा, दोनों दे दिए। जब दोनों दे दिए तो क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है? दो दे दिए तो बहुत शानदार। चलो अगर दो दे दिए तो इसके ऊपर क्या चार्ज होगा? प्लस टू। और ऑक्सीजन की अगर बात करूं मैं, दो ले लिए तो क्या हो जाएगा? हम्म हम्म दो ले लिए तो क्या हो जाएगा? दो चार छह आठ, और भैया ये हो गया माइनस टू। सर अब देखो प्लस माइनस को अट्रैक्ट करेगा, जब अट्रैक्ट करेगा तो कुछ किसी के ऊपर नहीं आएगा, बढ़िया फॉर्मूला बनेगा C A O, calcium oxide. Calcium oxide कितना बढ़िया बना, क्या दिक्कत की बात थी। <coughs> और ये जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड वाला या एल्यूमिनियम नाइट्राइल वाला जो है, ये होमवर्क है भैया। मुझे बस ये बताना है आप लोग को कमेंट सेक्शन में कि इसके अंदर, इसके अंदर नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने बने। मैं भी तो देखूं कितने लोग तेज हैं। एल्यूमिनियम नाइट्राइल में नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने बने, मैं भी तो देखूं कितने लोग पढ़ने वाले बैठे हैं आज, आज कितने लोग पढ़ने वाले बैठे हैं। एल्यूमिनियम नाइट्राइल में होमवर्क है, नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भैया नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं, जल्दी बताओ नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं। कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई परेशानी, जल्दी करेंगे। फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के तरफ, फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के तरफ। जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी। कहोगे सर साइड तो हो जाओ, लिखने तो दो। मैंने कहा चलो लो लिख लो, लो लिख लो भाई, जल्दी लिख लो। लिख लिया? कोई तकलीफ, कोई प्रॉब्लम नहीं ना? चलिए तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15। लेकिन ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, मैं नहीं जानता भाई, लड़ाई हो जाएगी नहीं तो अपनी बहुत जम के, बहुत जम के हो जाएगी भाई, मैं नहीं जानता हूं, पहले ही बोल चुका हूं एक बार, गुस्सा आ जाता है मेरे को बहुत तेजी में। चलो सर इसको करने वाले हैं, जल्दी करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। अब उनने क्या बोला है जरा देखो, उनने क्या क्वेश्चन बोला है, क्वेश्चन पढ़ो। Although both CO2 and H2O are triatomic molecule, ठीक है, ट्राइएटॉमिक है। ट्राइएटॉमिक का मतलब क्या होता है भैया? देखो एक और दो तीन, H2O एक और दो, दो और एक कितना हो जाएंगे तीन, तो दोनों क्या है ट्राइएटॉमिक मॉलिक्यूल है, ठीक है, हमने कहा अच्छी बात है। और कुछ, the shape of H2O molecule is bent while that of CO2 is linear, explain this on the basis of dipole moment. Sir dipole moment से शेप बताना है। और सर अगर मैं आपको एक बात बोलूं तो आज के लिए मार्जिन पे लिख लेना, डायपोल मोमेंट का एप्लीकेशन होता है शेप बताना होता है। आप थोड़ा बहुत प्रिडिक्शन लगा सकते हैं डायपोल मोमेंट के बिहाफ में, लगा सकते हैं, लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप समझो सर, आप ध्यान से देखिएगा, CO2 के बारे में जानते हो कि नहीं जानते हो? जानते हो ना? CO2 के बारे में जानते हो कि नहीं जानते हो? देखो हमने क्या पढ़ा है, <clears throat> कार्बन और ऑक्सीजन कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है? जल्दी बोलेंगे, चिल्ला के बोलेंगे, मैं नहीं जानता, कान तक आवाज नहीं आएगी, बहुत गुस्सा आ जाएगी। सर ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो सर ऑक्सीजन की तरफ वो होगा, ऐसा एरो होगा, क्योंकि हमने पढ़ा था सर अगर ए और आपने बी लिया है, लेट सपोज बी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो उसके तरफ एरो होता है, उसके तरफ एरो होता है। और हमने कहा था जो डायपोल और ये सब होता है, ये होती है vector quantity, magnitude as well as direction दोनों होता है। तो ये हो गया। अब दूसरे साइड भी तो ऐसे ही होगा, दूसरे साइड कौन सा अलग हो जाएगा। अब ये देखो दिख रहा है, और सर इधर भी ऑक्सीजन है, इधर भी ऑक्सीजन है, तो पक्की बात है दोनों जगह जो डायपोल मोमेंट बता रहे हैं वो दोनों बराबर होगा। मतलब मान लो मेरा एक हाथ ऐसा है, एक ऐसा है, एक व्यक्ति 50 किलो का इधर खींच रहा है, एक 50 किलो का इधर खींच रहा है, क्या मैं कहीं जाऊंगा? ये तो मैं अपने मन से हिल रहा हूं, मैं कहीं भी नहीं जाऊंगा। मैं कहूंगा दोनों पागल आदमी है, बैल आदमी है, दोनों एक इधर से खींच रहा है, एक इधर से खींच रहा है, मैं तो वहीं पर हूं, बढ़िया डांस कर रहा हूं, क्या दिक्कत की बात है, कोई कुछ कर लेगा क्या? नहीं कर पाएगा, क्योंकि मैं बीच में खड़ा हूं। मैंने कहा ओके, तो यही तो यहां हो रहा है, ये भी खींच रहा है, वो भी खींच रहा है, कहीं जाएगा क्या? नहीं जाएगा। सर एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, एक दूसरे को क्या कर देंगे सर? कैंसिल कर देंगे। और कैंसिल कर देंगे तो भाई का डायपोल मोमेंट कितना आ गया? जीरो। और सर एक बात याद रखना, डायपोल मोमेंट जीरो तब आता है जब आपकी ज्योमेट्री लीनियर हो। जब आपकी ज्योमेट्री क्या हो सर? लीनियर हो। इसीलिए बोला जाता है CO2 का डायपोल मोमेंट जीरो है, इसीलिए उसका शेप कैसा है? लीनियर है सर। सर क्या है? लीनियर है। हमने कहा अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है। क्या आ गई ज्योमेट्री? लीनियर आ गई। लेकिन सर ठीक है, ये तो आपने जस्टिफाई कर दिया और हमने अच्छा भी लगा, अब इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लो सर। मैंने कहा ठीक है, कर लेते हैं एडजस्ट। चलो विजिबल है, कोई दिक्कत तो नहीं है, बढ़िया दिख रहा है, जल्दी बता दो भाई, कैमरामैन जल्दी फोकस करो, जल्दी। विजिबल है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो अब यहीं पर दूसरे की बात कर लेते, किसकी? अपना पानी पानी हो गई, वही है क्या नहीं है? चलो आ जाओ फिर, कौन है भाई? H2O। <clears throat> आ जाओ सर, सर H2O की बात कर लेते हैं, बढ़िया है। O टेरेन टेरेन सर दो लोन पेयर हैं। हाँ भाई दो लोन पेयर हैं, आप हल्के में ले रहे थे क्या? नहीं, या हाइड्रोजन या हाइड्रोजन। अब आपने क्या पढ़ा है? आपने पढ़ा है सर जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है उसके साइड डायरेक्शन होता है, तो ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ये देखो, ये देखो, दोनों ऊपर की तरफ है और लोन पेयर का हमेशा ऊपर की तरफ होता है। ये देखो, क्या कैंसिल हो रहे हैं क्या? क्या कैंसिल हो रहे हैं क्या? क्या कैंसिल हो रहे हैं क्या? अपोजिट होते हैं तो कैंसिल होते हैं। ये दोनों इधर की तरफ है, ये भली एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। चलो ये दोनों, ये मानो ये इधर से लगा रहा है, ये इधर से लगा रहा है, ये एक दूसरे को भली कैंसिल कर देंगे। इसको कौन करेगा? इसको कौन करेगा? मतलब वो कैंसिल नहीं हो रहा है, कैंसिल नहीं हो रहा तो इसका dipole moment not equal to zero, ये तो कंफर्म है जीरो नहीं होगा। और अगर आपको अच्छी वैल्यू चाहिए तो ये लो वैल्यू भी दे देता है मैं, mu equals to 1.84 D debye, 1.84 debye. तो इसका डायपोल मोमेंट जीरो नहीं है, क्योंकि जीरो कब होता है? जब लीनियर होता, लेकिन ये लीनियर है ही नहीं, ये तो है एंगुलर शेप, ये तो है बैंड शेप। देखो ना ऐसा क्या होता है, उल्टा भी नहीं है, एंगुलर नहीं है, बैंड नहीं है, तो इसको कहते हैं सर एंगुलर शेप, <coughs> बैंड शेप और वी शेप। और ये सब क्यों है? क्योंकि भाई साहब का डायपोल मोमेंट क्या नहीं है? जीरो। क्या नहीं है डायपोल मोमेंट भाई साहब का? Zero, not equal to zero, इसलिए ये शेप देखने को मिल रहे हैं। और भाई साहब का जीरो क्यों है? क्योंकि भाई साहब का डायपोल मोमेंट कैसा आ गया? जीरो। बहुत दर्द हुआ मेरे को ये सुन के, होता है कभी कभी मेरे को दर्द, लेकिन क्या करूं भाई, क्या कर सकते हैं, जिंदगी एक खेल है। ठीक है, भाई साहब का जीरो है, उनका जीरो नहीं है। फटाफट जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी देखेंगे, जल्दी। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी हो तो बताओ। ये क्वेश्चन यहां पर होता है सॉल्व। डायपोल मोमेंट के बेसिस पे करना था, डायपोल मोमेंट के बेसिस पे कर दिया। जल्दी करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी करो सर, टाइम की कमी है। हुआ हुआ भाई, तीन उंगली तो फेरनी है। हाँ, आप जो आईफोन वाले होंगे उनको तीन उंगली से नहीं होगा स्क्रीनशॉट, उनका अलग तरीके से होगा, लेकिन जो भाई एमआई वाले हैं वो बढ़िया बिंदास कर लीजिए। ठीक है, आईफोन वाले साइड से होते हैं, अच्छा सेंटर से, ठीक है, चलो बढ़िया है, कोई नहीं, चलो ठीक है, क्लियर है, पक्का, डिलीट करें, ये लो। चलिए सर सर ये वाली बात करनी है, what are the significance and application of dipole moment. अभी अपन का जो देखा वही वाली काम है, अभी जो अपन ने देखा बस वही वाली बात है। देखिए the following are some of the key significance of the dipole moment. Sir पहली चीज आ गई, पहली चीज आ गई। अभी मैंने क्या बोला, डायपोल जो होता है वो शेप को प्रेडिक्ट कर देता है। जो डायपोल मोमेंट होता है वो लिटरली थोड़ा बहुत शेप को क्या कर देता है, प्रेडिक्ट कर देता है। अभी पीछे देखा था CO2 भाई की लग गई थी लंका, किसकी लग गई थी, CO2 की। क्यों? क्योंकि उसका डायपोल मोमेंट जीरो था, और जीरो हो जाता है तो क्या हो जाता है, लीनियर। और अगर जीरो नहीं होता तो क्या हो गया था, बेंट, एंगुलर। और एक और नाम था वी शेप, एक और नाम था वी शेप। देखो the molecule shape can be determined symmetrical molecule such as linear, देखो लीनियर लिखा है, हैव जीरो डायपोल मोमेंट, देखिए zero dipole moment. Whereas non symmetrical, जो सिमेट्रिकल नहीं होते, take on the various shape. कौन सा शेप, वो देखो भैया B E N T bent, और ये देखो एंगुलर, पूरा छप गया भाई, ये तो बढ़िया काम किया हमारे कंप्यूटर साहब। चलिए बहुत शानदार, बहुत शानदार, कोई दिक्कत? अच्छा दूसरी बात, ये तो पहला पॉइंट था, पहला पॉइंट नोट डाउन करेंगे फिर अगले पॉइंट पे चलेंगे, पहला पॉइंट नोट डाउन करेंगे फिर अगले पॉइंट पे चलेंगे। जल्दी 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 जल्दी, चलो अब समझना, ये हो गया पहला। अब देखो, मान लो भैया दो लोग हैं, एक है HCl और एक है HF, ठीक है। अब मैंने क्या पढ़ाया था आपको, मैंने पढ़ाया था सर जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज्यादा, जो जितना ज्यादा दोगला होगा वो उतना नाटक करेगा भाई, ठीक है। चलो दो नाम देता हूं मैं आपको बढ़िया वाले, ठीक है। देखो बढ़िया नाम देता हूं मैं आपको दो। ये जो F है ना, ये फ्लोरीन है, इसको एक और नाम देते हैं, इसको अपन शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं अशोक। इसको क्या बोलते हैं अपन, अशोक। कोई दिक्कत? और ये जो है क्लोरीन, इसको भी एक शॉर्ट फॉर्म में नाम देते हैं। ये दोनों दोगले आदमी है, दो फ्रेंड है मेरे, ये पम्मी भाई है, ठीक है। सबसे ज्यादा दोगला कौन है, आपको खुद ही दिख गया होगा कौन दोगला है। क्या आवाज आ रही है मेरे को, अशोक बोल रहा तुम लोग? नहीं रे, हाँ सर फ्लोरीन है। फ्लोरीन की जब अपन बात करते हैं तो फ्लोरीन सबसे दोगला आदमी है, सबसे इलेक्ट्रॉन चुराने का सोचता है। तो भैया अशोक भाई के तो खेल लग गए। तो अशोक भाई पूरी कोशिश करेंगे हाइड्रोजन से पैसा छुपाने की, पैसा लेने की, और जब पैसा ले लेंगे तो भैया इसका डायपोल मोमेंट क्या होगा सर जी, ज्यादा आएगा डायपोल। और अगर डायपोल ज्यादा आएगा तो यह बात कंफर्म है कि यह ज्यादा पोलार नेचर दिखाएगा।
ये ज्यादा पोलार नेचर दिखाएगा, ये बात कंफर्म है। और भैया पम्मी भाई इन्हीं से सीखे हैं, पम्मी भाई जो है वो इन्हीं से सीखे हैं। अब जब इन्हीं से सीखे हैं तो ये चुराएंगे, लेकिन थोड़ा सा कम चुराएंगे। जब कम चुराएंगे तो इनका जो डायपोल आएगा वो थोड़ा सा कम आएगा, इनका डायपोल मोमेंट थोड़ा सा कम आएगा, और जब कम आएगा तो भैया इसका जो पोलार नेचर है वो भी क्या होगा, कम होगा। तो सर आप तो बस इतना याद रखो, जिसका पोलार नेचर ज्यादा, कहां लिखूं, कहां लिखूं, ऊपर लिखता हूं, कहां लिखता हूं, ऊपर लिखता हूं, जिसका पोलार ऐसा लिखेंगे, जिसका डायपोल मूवमेंट ज्यादा वो ज्यादा पोलार मॉलिक्यूल होगा। बस इतना बात याद रखिए, बस बात खत्म। और इसी का वाइस वर्सा, इसी का वाइस वर्सा, अगर किसी का पोलार या डायपोल मोमेंट कम हुआ तो पोलार मॉलिक्यूल भी कम होगा। आ जाइए सेकंड पॉइंट पढ़ेंगे, बहुत बढ़िया है। In order to determine the polarity of molecule, the polarity will be greater if the dipole moment is greater and vice versa, and vice versa. भाई गुस्सा मत होना तुम दोनों भाई, ऐसे एग्जांपल लिया था, नहीं तो गुस्सा हो जाए भाई। और अगर कोई अशोक बैठा हो तो प्लीज दिल पे मत लेना, दिल वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए सेकंड पॉइंट नोट डाउन करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए तो हुआ क्या नहीं, सेकंड पॉइंट बढ़िया था। चलो भैया जल्दी ले लो यार, ये फटाफट ले लो, ये अशोक भाई ये कोई देखे उससे पहले अपन खत्म कर दें, ठीक है, हो गया। चलिए sir third point, third point तो और बढ़िया है। इनने ये कह दिया कि अगर किसी का डायपोल मोमेंट जीरो आ गया, किसी का डायपोल मोमेंट क्या आ गया, जीरो आ गया, तो सर वो नॉन पोलार है। वो क्या है सर जी, नॉन पोलार है। देखो we can say that if a molecule has zero dipole moment it is non polar, and if it has some polar character it is non polar. ठीक है, अगर उसके पास थोड़ा बहुत भी पोलार कैरेक्टर है तो हम क्या कहेंगे, इट इज पोलार। सर जी यहां पर नॉन नहीं आएगा, रुको काला कलर उठा लेते हैं अपन, इधर नॉन नहीं आएगा, क्योंकि एक बात याद रखिएगा, अगर किसी का डायपोल मोमेंट जीरो है तो वो नॉन पोलार है सर, तो वो नॉन पोलार है। ऐसा मत करना भैया, थोड़ा सा चीज सोच के, अगर किसी का डायपोल मोमेंट जीरो है तो भैया वो नॉन पोलार है, लेकिन अगर किसी का डायपोल मोमेंट जीरो नहीं है तो भैया वो पोलार है, तो वो पोलार है, पोलार पोलार पोलार, कोई दिक्कत? चलिए सर, चलिए ये तीन पॉइंट हो गए सर। पॉइंट नंबर वन, चलो आप लोग जब तक नोट डाउन करो, पॉइंट नंबर टू और पॉइंट नंबर थ्री। चलो समझ में आया क्या? जल्दी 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 स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट बनता है, स्क्रीनशॉट बनता है। मैं साइड में खड़ा हो जाऊं, आप लोग खींच लीजिए, ये लो, ठीक है, ठीक है, ओके, क्लियर है। चलो ऐसे में लेना चाहो तो एक ऐसे में ले लो, ऐसे में ले लो, कुछ नहीं दिख रहा है, बस ये गलत है, रुक जाओ अभी नहीं लेना, हाँ अब ले लो, अब ले लो, अब ले लो, जल्दी ले लो। चलो ठीक है। ओ ये क्या आ गया, define electronegativity, how does it differ from electron gain enthalpy. Sir ये पढ़ाया मैंने, याद आया कुछ? हाँ हाँ वही वही वही। चलो एक बार दिखा देते हैं सर, एक बार मजा आ जाएगा थोड़ा सा। अब क्या होता था, ये फ्लोरीन थोड़ा सा भैया दोगला आदमी है, हमने ये बात करी थी, तो ये क्या करता है, इस बॉन्ड को अपनी तरफ खींचता है, कहता भाई अगर इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, ये तो अपना आइटम है, कहता है ले लो, कहता है खींचो, कहता है आजा आजा, बुलाता रहता बार बार, तो ये थोड़ा थोड़ा उसके साइड जाता भी है। तो थोड़ी देर बाद आपको ये दिखता है कि ऐसा हो जाता है, देखो स्कैम हो गया भाई के साथ, दिखा कुछ, कुछ दिखा आपको, फर्क दिखा? हाँ सर, सर ये जो बॉन्ड था ना, ये बॉन्ड थोड़ा थोड़ा शिफ्ट हो गया है किसकी तरफ, किसकी तरफ, फ्लोरीन के तरफ। फ्लोरीन ने इस शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को, भैया थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, इस share, shared pair of electron को अट्रैक्ट कर लिया है। क्या कर लिया सर जी, अट्रैक्ट कर लिया है, जिसके चलते जब वो उसको अट्रैक्ट करेगा उसके चलते भाई के ऊपर आ जाएगा कौन सा charge, negative charge. Sir negative क्यों आया है ऐसा मत पूछना, नहीं तो अब भी है ना यहीं पर धुलाई हो जाएगी। क्यों सर, क्यों क्यों? क्योंकि भैया आपको पता है उसने शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को खींचा है, बॉन्ड को खींचा मतलब इलेक्ट्रॉन को खींचा। इलेक्ट्रॉन आप जानते हो नेगेटिव आदमी है, तो क्या उसके ऊपर पॉजिटिव आएगा? क्या नेगेटिव आएगा सर। और भाई के इलेक्ट्रॉन लुद गए तो भैया लुद गए तो आएगा पॉजिटिव। क्या आएगा? पॉजिटिव। और जब भी किसी के ऊपर नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज आ गया तो यह पोलार मॉलिक्यूल हो गया, और अपने क्षमता किसी भी इलेक्ट्रॉन को खींच लेने की, अट्रैक्ट कर लेने की, उसी को कहते हैं अपन क्या सर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो इस केस के अंदर, इस केस के अंदर fluorine is, fluorine is more electronegative than hydrogen, इसीलिए उसने अपने साइड खींच लिया एज कंपेयर टू हाइड्रोजन, उसने अपने साइड खींच लिया एज कंपेयर टू हाइड्रोजन। तो ये बात याद रखिए, इसी को कहा जाता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। और सर ये जो होती है किसी भी एलिमेंट की फिक्स नहीं होती। क्यों सर फिक्स क्यों नहीं होती? क्योंकि सर सामने वाले पे डिपेंड कर रहा है ना। अब जैसे समझो ये फ्लोरीन है, <laughs> ये फ्लोरीन है। तो अब ये फ्लोरीन सोचा होगा मैं इसको खींच लेता हूं, तो पता है पीछे से आवाज क्या आती है, ए थांबा मैं भी है, किधर हाथ लगा रिया है, तेज मत चलना मैं भी खींचूंगा। तो इस केस में तो जीरो हो जाएगी, इस केस में थोड़ी खींच पाएगा। अब अगर मान लो कार्बन और फ्लोरीन आ जाए तो ये इसको खींच रहा होगा, कार्बन खींचने भी देगा क्योंकि कार्बन इतना पावरफुल नहीं है, लेकिन हाइड्रोजन से तो ज्यादा है। वो कहेगा खींच तो ले, लेकिन एक टाइम के बाद बोलेगा बस हो गया, ज्यादा खींच रहा अब थोड़ा सा, फिर मेरा रौद्र रूप देखोगे क्या, ऐसा बोल देगा। तो सर डिपेंड करता है सामने वाले पे भी, इसलिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है उसकी वैल्यू फिक्स नहीं होती, वेरिएबल होती है। कैसी होती है? वेरिएबल। कोई दिक्कत? कोई पक्का? और दूसरी बात, कोई यूनिट नहीं होती, यूनिटलेस होती है। क्या होती है सर? यूनिटलेस होती है। सर क्या होता है, जो दोगलाई की चीजें होती है ना, जो चुरा के लेके जाते हैं ना, उनकी यूनिट नहीं होती। कमाने वालों की हमेशा यूनिट होती है, हमेशा। तो ये जो चुरा रहा है ना धीरे से पीठ पीछे खींचने का काम, इसलिए इनके पास यूनिट लेस है। क्या है? यूनिट लेस है। चलो एक बार देख लो, इसके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अपन आगे की तरफ बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी, फिर मैं आपको दिखाता हूं दोनों में डिफरेंसेस। जल्दी हो गया, चलो अब आगे। ये देखिए सर, <clears throat> अब पढ़ेंगे फटाफट। Tendency to attract the shared pair of electron from an atom which is in a chemical compound, it is electronegativity. यही बोला था, अपने तरफ बॉन्ड को खींचने की क्षमता, उसी को कहा जाता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। दूसरा आ जाओ, it varies according to the element with which is bounded. देखा, सामने कौन है उस पर डिपेंड करता है। क्या करता है? उस पर डिपेंड करता है। It is not constant for any element, किसी भी एलिमेंट के लिए कांस्टेंट नहीं होती। It is not a measurable quantity, भैया है ही नहीं यूनिट, क्या कर सकते हैं। तो ये किसके बारे में है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। किसके बारे में भैया? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। कर दो इसको गुब्बारे में ले लो। ये देखो भाई, ये चीजें थी जो अपन पढ़ रहे थे। चलो ठीक है, हो गया। पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर भाई साहब से बात करवाता हूं आपकी। जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर भाई साहब से बात करवाता हूं। चलो चलो चलो, जल्दी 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 आ जाओ। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, वैसे मैंने कहा था दोनों का मतलब एक ही है, लेकिन मैंने समझाया है मेरे चैप्टर में क्या फर्क है। जिसको भी इनके बीच में और इसके बीच में फर्क जानना है वो जाइए मेरा इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के टॉपिक पे और समझिए वहां पे। वैसे दोनों एक ही है, लेकिन मैंने आपको समझाया था मेजर डिफरेंस क्या है। माइनर डिफरेंस था, मेजर तो नहीं था। अगर कोई दोनों को सेम बोले तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन मैं कहता हूं अलग ही बोलो ना, काय को सेम बोलने का। जब नाम चिंटू है तो चिंटू बोलो भाई, एक ही जन को चिंटू पंपू थोड़ी बोलेंगे भाई। तो ये है कि दोनों एक ही चीज नहीं है, दोनों में थोड़ा सा अंतर तो है। तो आप जाइए भैया दोनों के अंतर को पता करिए और एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए सर क्या फर्क था। चलो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी मैंने आप सबको पढ़ाया है।
Tendency to gain electron, tendency to gain electron from an isolated gaseous atom, it is electron gain enthalpy. भैया इलेक्ट्रॉन को गेन करने की क्षमता, उसी को क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। ठीक है, आगे देखेंगे, it does not vary according to the element which with is bounded. कोई फर्क नहीं पड़ता सामने कौन है, कोई नहीं फर्क पड़ता सामने किससे बॉन्ड बना रहे हैं। लेना है भाई लेना है, जम के इलेक्ट्रॉन लेना है, वैसा वाला नारा है। इट इज कांस्टेंट। अगर फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी अगर माइनस टू हंड्रेड है तो सर आज भी माइनस टू हंड्रेड होगी, कल भी होगी, सामने चाहे कोई भी आ जाए। अगर क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी माइनस थ्री हंड्रेड है तो आज भी होगी, कल भी होगी, कल शाम को भी होगी, परसों रात में भी होगी, चाहे सामने कोई भी आ जाए। और भैया it is a measurable quantity, क्योंकि नापी जाती है और काय में नापी जाती है वो भी बताया था, किलो जूल मोल इनवर्स। और एक ही नहीं है, कई यूनिट्स थी, लेकिन ये मेन यूनिट्स है, किलो जूल मोल इनवर्स। क्या है? किलो जूल मोल इनवर्स। ये बात आपको पता होनी चाहिए। क्या दिक्कत है? कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत बताओ जल्दी, कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ जल्दी, बोलो कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ जल्दी। It is a measurable quantity. ये होता है सर आपका difference between electronegativity and electro gain enthalpy. Clear है? चमका के नहीं चमका भैया जल्दी बताओ। ये सब चीजें मैं पढ़ा चुका हूं आपको भाई, हर एक चीज मैंने आपको करवाई है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैंने आपको छुड़वाया हो। सर बहुत मेहनत से पढ़ाए हर एक टॉपिक, अच्छे से देखिएगा सर, अच्छे से, एक तरफा चीजें हैं, अच्छे से देखना है सबको बढ़िया तरीके से। चलो जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो हो गया, चलिए क्लियर कर दूं। ये लो सर, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए बढ़े, ये लो आ जाए sir. Sir explain with the example of covalent bond, है ना, यही है ना, पोलार कोवेलेंट बॉन्ड मांग रहा है। Explain with the help of suitable example polar covalent bond. चलो ठीक है, पहले तो बातों को समझो सर, उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में। वैसे सर इसमें सारी चीजें पता है मेरे को, मैं चाहूं तो जो लिखा है उसको सिर्फ रीड कर दूं, लेकिन मैं चाहता हूं थोड़ा सा ये फ्लो चार्ट अगर आप बना लोगे ना, आपके लिए चीजें आसान हो जाएगी। सर सबसे पहली बात, फ्लो कोवेलेंट बॉन्ड में क्या होता है सर, दो एलिमेंट लगेंगे ए और बी, और कंडीशन इज दैट कि इनके बीच में बॉन्ड जब बनेगा जब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। क्या होगा सर?
Transfer of electron. जब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा तो कौन सा बॉन्ड बन जाएगा सर जी? Covalent bond. कौन सा बॉन्ड बन जाएगा? Covalent bond. और ये जो कोवेलेंट बॉन्ड रहेगा ये दो टाइप के होंगे, ये दो टाइप के होते हैं सर, आप सबको पता है कौन कौन से भैया। एक बार लिख दो, एक बार दोनों के नाम लिख दो यार कमेंट सेक्शन में जल्दी। एक होता है पोलार कोवेलेंट बॉन्ड, हाँ हाँ, और एक होता है नॉन पोलार कोवेलेंट बॉन्ड। एक होता है पोलार कोवेलेंट बॉन्ड और एक होता है नॉन पोलार कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, ठीक है, इसके लिए थोड़ा पीछे चलेंगे, पीछे चलना पड़ेगा, इसीलिए इसीलिए चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो अब ध्यान से देखना, पोलार कोवेलेंट बॉन्ड सर ये कैसे पता चलेगा? जैसे लेट सपोज एक एग्जांपल लेते हैं HCl का, किसका लेते हैं? HCl का। ठीक है, अब ध्यान से देखना, हाइड्रोजन एक <coughs> क्लोरीन के पास सात होते हैं, ठीक है, इसने कर लिया, इसने भी कर लिया, दोनों के बीच में एक बॉन्ड बन गया। कौन सा बॉन्ड हो गया सर? हाइड्रोक्लोरिक एसिड का। अब आप जानते हो सर, आपने पढ़ा है कि chlorine is more electronegative as compare to hydrogen, तो वो इस बॉन्ड को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा, पूरी जान लगाएगा, बिकॉज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, बिकॉज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। उसके चलते क्या होगा भैया, जो HCl है, HCl के ऊपर, इसके ऊपर चार्ज आएगा डेल्टा नेगेटिव और इसके ऊपर चार्ज आएगा डेल्टा पॉजिटिव। क्या आएगा सर? Delta positive. और एक बात याद रखना, जब भी किसी के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव साइन आ जाता है तो इसी को अपन कहते हैं पोलार मॉलिक्यूल। क्या कहते हैं इसको अपन? Polar molecule. इसीलिए इसमें पोलैरिटी आ जाती है, पोलैरिटी इंड्यूस हो गई, और अगर किसी में पोलैरिटी इंड्यूस हो गई तो उसको अपन कहते हैं पोलार मॉलिक्यूल। क्या कहेंगे? Polar molecule. अगर, और ये कब आता है? जब इनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस हो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस हो। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस नहीं है तो फिर कोई चांस नहीं है कि वो पोलार कोवेलेंट बॉन्ड होगा। अब दूसरा भी सुन लो सर, दूसरा पूछा नहीं है लेकिन पता होना चाहिए, दूसरा भी सुन लो, पता होना चाहिए। क्या sir? Non polar covalent bond. पहले एक काम करो, बहुत ज्यादा मेरे को ऐसा लग रहा है स्प्रेड हो गया है, तो पहले इसको थोड़ा सा ठिकाने लगा दिया जाए, ठीक है।
ठीक है, नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। अब आ जाओ, चलिए अब जैसे एग्जांपल देता हूं मैं आपको ऑक्सीजन का, ठीक है। ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर जी? छह। दूसरे ऑक्सीजन के पास भी कितने होते हैं? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो कमेंट सेक्शन में। <coughs> छह। कौन सा बॉन्ड बनाएगा? जल्दी कमेंट सेक्शन में लिखा होना चाहिए कौन सा बॉन्ड बनाएगा, double bond, triple bond, single bond. जल्दी जल्दी जल्दी, मुझसे पहले। सर जी डबल बॉन्ड बनेगा, ठीक। अब भैया ऐसा तो बोल नहीं सकते कि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, very good electronegative element sir, लेकिन जैसे ही ये खींचता है तो भैया इसकी आवाज आती है, ए, रुक के रुक के, मैं भी हूं, मैं भी ऑक्सीजन ही हूं, ये कहता मैं भी खींचेगा। अब दोनों बराबर मात्रा से खींच रहे हैं, चल लगा धक्का, चल लगा धक्का, वो भी खींच रहा है, वो भी खींच रहा, कोई जाएगा क्या? नहीं जाएगा, बराबर फोर्स लग रहा है, जब बराबर फोर्स लग रहा है तो भैया वो बीच में ही रहेगा। और दोनों के बीच में कोई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है क्या? तुम तो ये बता दो। नहीं सर डिफरेंस तो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मैंने कहा क्योंकि सर दोनों सेम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जितना इलेक्ट्रोनेगेटिव ये है उतना इलेक्ट्रोनेगेटिव ये है, तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, कैंसिल कर देंगे तो भैया इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना आएगा सर जी? जीरो। और जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जीरो होता है तो भैया उस मॉलिक्यूल को कहा जाता है नॉन पोलार, और कोवेलेंट बॉन्ड तो था ही, तो नॉन पोलार कोवेलेंट बॉन्ड क्या बोला जाता है? Non polar covalent bond, non polar covalent bond क्या बोला जाएगा? नॉन पोलार कोवेलेंट बॉन्ड। कोई दिक्कत? क्या बोलेंगे? नॉन पोलार कोवेलेंट बॉन्ड। जल्दी देखिए, जल्दी देखिए, जल्दी जल्दी, नॉन पोलार कोवेलेंट बॉन्ड, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर अपन आगे बात करेंगे। <coughs> जल्दी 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 स्क्रीनशॉट भैया, जल्दी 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 स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट ले लो स्क्रीनशॉट, है ना, टाइम नहीं लगना चाहिए भाई, मैं नहीं जानता। चलो पीछे आओ, हाँ अब पढ़ेंगे। When two unique atom having distinct electronegativity join to form a covalent bond, the bond pair of electron are not shared equally. ठीक है, the nucleus of an atom greater electronegativity attract the bond pair ज्यादा, so the electron distribution get distorted and an electronegative atom attracts the electron cloud. तो जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो ज्यादा खींच पाएगा एज कंपेयर टू दूसरा। Thus the electronegativity element gets slightly negative charge and on the other hand the other atom gets slightly positive charge. As a result, this two opposite poles are developed in a molecule and this type of bond formed is called या is termed as polar covalent bond. देखिए नेगेटिव पॉजिटिव आ गया था, इसी को अपन क्या कहते हैं? पोलार कोवेलेंट बॉन्ड। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, अब जरूरी नहीं कि आप इतना सब कुछ लिखो, मैंने आपको प्रॉपर दे दिया है। अब इसमें आप चाहो तो थोड़ा भी यूज कर सकते हो, ज्यादा भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी के अनुसार है कि आप कितना लिखना चाहते हो, कितना आप लिखना चाहते हो। लिख लिया? जल्दी <coughs> स्क्रीनशॉट लो जल्दी। चाहो तो इस पे भी ले लिया करो, कभी ऐसा लगता है ना कि वो थोड़ा भरा भरा लग रहा है तो ऐसे में भी ले लिया करो, जिसमें आप लिख सको। सर मैं चाहता हूं आप लोग एक अलग कॉपी बनाएं, उसमें लिखें आप ये सारी चीजें, उसमें लिखें आप ये सारी चीजें, क्या कि भैया आपने कितना हुआ है, कौन कौन से क्वेश्चन आपके हो गए, क्योंकि भैया ncert से मजाक मत करना, मैं पहले भी बोल चुका हूं आपसे। चलो यहां देखो, HCl example is having a polar covalent bond. In HCl chlorine atom has more electronegative. हमने कहा था हाइड्रोजन से 10 bond shift towards chlorine atom and because of that it requires positive charge. देखिए ना, <coughs> ये ने बॉन्ड बनाया, इसने खींच लिया तो इसके ऊपर आ गया नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव। सर ये कोई ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, ये इक्वल्स टू है कि आप ये देखिए इसके आगे ये हो रहा है, नहीं तो आप लोग बोलो सर ट्रिपल बॉन्ड कहां से बन रहा है। ये देखो ये इक्वल्स टू ऐसा बढ़िया दिख रहा है, इक्वल्स टू ये ऐसा, ये इस तरीके का। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? पक्का क्लियर है? चलो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट लो। सर मैंने आपको बोल दिया अलग एक कॉपी में लिखना है, उससे आपको ही फायदा होगा, मेरे को नहीं। <coughs> चीजें क्लियर होंगी। पूरा एक कॉपी बनाइए, मतलब या जहां आपका टॉपिक खत्म होता है उसके बाद डालिए ऐसे NCERT Solutions, उसके बाद पूरे क्वेश्चन नंबर वन से चालू करिए, भली थ्योरी हो कुछ भी हो लिखते चलिए जहां तक जाएगा वो। टोटल क्वेश्चन शायद इसमें भी 40 के आसपास है, तो पूरे लिखेंगे भाई। भाई जब मैं करवा रहा हूं तो आप क्यों नहीं? और चाहो तो जैसे मान लो आज के लेक्चर में मैंने 15 करवाए तो 15 के 15 आपने आज कर लिए, अब कल सुबह फिर खोलने बैठे तो भाई आप चाहो तो 15 एक और बार कर लो, वही 15 रिवाइज कर लो, वो चलेगा इसी में, लेकिन लिखना जरूरी है पूरा। अगर आप पूरा लिखोगे नहीं तो सही याद नहीं रहेगा, और याद नहीं रहेगा तो भैया ncert से मजाक नहीं, मैं बार बार बोल रहा हूं सर Chemistry की, सर मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, मेरा एज वेल एज Chemistry दोनों का दिल ncert ही है। और सर दिल से पंगा नहीं, दिल से प्यार करते हैं, ठीक है। दिल में एकदम प्यार होना चाहिए, प्यार बांटेंगे, और प्यार कहां मिलेगा? ncert के अंदर। तो प्लीज ncert से प्यार करिए। अगर आप ncert से प्यार करेंगे तो सर आपका दिल अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि आपकी Chemistry अच्छी रखने के लिए आपको ncert का सहारा लेना पड़ेगा। तो भैया ये याद रखिए। फिर ऐसे तीर बनाइए ncert पे, ncert से करो ना प्यार जम के, और किसी से नहीं, ठीक है ना। मैं समझ रहा हूं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, किसी से नहीं, किससे करेंगे? ncert से। क्योंकि सर इस बुक को लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, झिंगा लाला, झिंगा लाला, झिंगा लाला, ठीक है। चलो जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी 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 हो गया, चलो क्लियर है। चलिए सर अगले क्वेश्चन की तरफ चलने वाले हैं। बहुत बढ़िया, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मजा आएगा सर, मजा आएगा। चलिए करते हैं। <coughs> क्या कह रहा है, Arrange the bonds in the order of increasing ionic character in the molecule. Sir एक बात बताओ, <coughs> आयनिक कैरेक्टर मतलब आयनिक बॉन्ड। सर एक बार मुझसे पहले आप लोग अरेंज करके दिखा दो, मुझसे पहले एक बार आप लोग अरेंज करके दिखा दो कि आपको क्या लग रहा है, किसका ज्यादा होगा, किसका कम होगा, किसका ऐसा होगा वैसा होगा, जल्दी करके दिखा दो। सर आयनिक कैरेक्टर जो डिपेंड करता है वो आयनिक बॉन्ड पे डिपेंड करता है, और पता है आपको आयनिक बॉन्ड किस पे डिपेंड करता है? आयनिक बॉन्ड डिपेंड करता है कि कितना बढ़िया कैटायन है और कितना बढ़िया एनायन है। और सर एनायन तब तगड़ा होगा जब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होगी, और कैटायन तब बढ़िया होगा जब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम होगी। तो आपको बस ये ढूंढना है कौन सा ऐसा एनायन है या कौन सा एलिमेंट है उस कंपाउंड में जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा है और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है। मैंने कहा बहुत शानदार, मैंने कहा बहुत तो कर रहे, मैंने कहा ए कौन है भैया, L I F. Sir fluorine, most electronegative element of the periodic table. Yes sir. Sir lithium कहां है? पहला ग्रुप, पहला ग्रुप मतलब भैया पॉजिटिव आदमी, कैसे आदमी? पॉजिटिव। तो सर इनके बीच का डिफरेंस सबसे ज्यादा है, इनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस सबसे ज्यादा है। तो कहां जमाना है? इंक्रीजिंग ऑर्डर में ना, ठीक है। तो सर सबसे ज्यादा आयनिक कैरेक्टर इन्हीं के बीच का होगा, इन्हीं के बीच का होगा। फिर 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 सर फिर देखो एक और है, लिथियम के नीचे सोडियम, सोडियम के नीचे एक और भाई मिलता है जिसका नाम है पोटेशियम। कौन है सर? पोटेशियम, और उसके साथ ऑक्सीजन, ये भी इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो सेकंड नंबर पे आएगा सर K2O। कौन आएगा? K2O। अब कौन आएगा सर ये बताओ। तो मैंने कहा सर समझो, <coughs> फिर आएगा कौन सर? क्लोरीन और फ्लोरीन, क्योंकि सर फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और साथ में रखा हुआ है क्लोरीन। अब इधर पे देखो सर ऐसे तो ऑक्सीजन और सल्फर भी है, लेकिन मैंने क्या पढ़ाया था बेटा, जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इनका डिफरेंस ज्यादा होगा एज कंपेयर टू दिस, इसीलिए फिर अगला नंबर आएगा कौन सर? ClF3। फिर किसका आएगा सर? सर फिर SO2 का आएगा। अच्छा सर सबसे कम N2 क्यों बोला आपने? क्योंकि सर <laughs> क्योंकि सर उनके बीच का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है ही नहीं। क्यों नहीं है सर, क्यों नहीं है सर? तो आपने अभी तो पढ़ाया था <coughs> क्या पढ़ाया था सर? जितनी तेजी से ये खींचेगा उतनी तेजी से ये भी खींचेगा, तो कहीं बॉन्ड जाएगा ही नहीं, जाएगा नहीं तो दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कैसी है, बराबर है। मान लो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 1, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 1, 1 माइनस 1 0 नहीं हो जाएगा? हाँ सर सही बात है, तो आयनिक कैरेक्टर तो इनमें है ही नहीं। तो सर ये ऑर्डर आपके सामने रहेगा, ये ऑर्डर है सबसे अच्छा। चलो अपन थोड़ा सा गेम खेल के इसको थोड़ा बढ़िया तरीके से इधर रख लें। हाँ ये, ये रहेगा increasing order of ionic character, ये आपका आंसर है। लिख दें, लिख दें क्या नहीं लिख दें? लिख दो ना sir, increasing order of ionic character, ठीक है, ये है increasing order of ionic character. सबसे ज्यादा लिथियम फ्लोराइड, फिर पोटेशियम ऑक्साइड, फिर ClF3, फिर SO2 और फिर N2। ये ऑर्डर आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये ऑर्डर पता है तो कोई दिक्कत की बात आपको देखने को नहीं मिलेगी। पक्का क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? तो ये होता है क्वेश्चन नंबर 19 भी समाप्त, क्वेश्चन नंबर 19 भी समाप्त। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बात करते हैं। बस आपको इतना याद रखना है, देखो इतना याद रखना है, क्या <coughs> कहां लिखूं, यहां लिख दूं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जितना ज्यादा होगा उतना उतना आयनिक कैरेक्टर होगा होगा। बस ये याद रख लिया आपका काम हो जाएगा सर। सर इसको लगा डाला तो लाइव झिंगा लाला, इसको बढ़िया से देख लो, इंपॉर्टेंट ट्रिक है, इंपॉर्टेंट ट्रिक है। क्या है सर? इंपॉर्टेंट ट्रिक है। क्या है सर? इंपॉर्टेंट ट्रिक है। चलो जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी करो, जल्दी एक स्क्रीनशॉट मारो, एक स्क्रीनशॉट मारो जल्दी। चलो भैया तो बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20। सर 20 पे आ गए, लेकिन बड़ी दुख की बात है 40 है, 40 है, लेकिन ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं, कल तो देंगे भाई, मैं लगाऊं पूरी जान से। क्या आप तैयार हैं? बिल्कुल सर आ जाओ। क्या क्वेश्चन बोल रहा है सर? क्वेश्चन बताओ आप, तो क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन क्या है, हम सॉल्व करते हैं। मैंने कहा आ जाओ सर। पेंसिल बदल लाओ पहले, डोम्स की पेंसिल ले आओ जल्दी जल्दी, डोम्स की पेंसिल ले आओ भाई। चलो सर डोम्स की पेंसिल आ गई, डोम्स की पेंसिल सॉल्यूशन सर ये दिया हुआ है, क्या बोल रहा है? The skeletal structure of acetic acid as shown below is correct है, but some of the bonds are shown incorrectly, write the correct Lewis structure of the acetic acid. उनने बोला सर <coughs> जो एटम्स की जगह है वो सही है, जो कार्बन है, हाइड्रोजन है, ये सब जगह सही है, लेकिन इनके बॉन्ड्स गलत जमे हुए हैं। हो सकता है आपको देखो ना, कार्बन हाइड्रोजन क्या डबल बॉन्ड बनाता है? कभी नहीं बनाता सर, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो उन्होंने कहा उस बॉन्ड को सही करो और करेक्ट लुईस स्ट्रक्चर बनाओ। मैंने कहा बना देंगे, मैंने कहा कभी नहीं डरेंगे, हम बना देते हैं। आ जाओ, पहले तो जो भाई साहब ने अरेंजमेंट दिया है ना, वो अरेंजमेंट छाप लो, वो अरेंजमेंट से कभी दिक्कत नहीं देना। देखो ये देखो, यही अरेंजमेंट है क्या नहीं है? <clears throat> अब हम जानते हैं कार्बन जो होता है सिंगल सिंगल बॉन्ड शेयर करेगा भाई सबसे, क्योंकि कार्बन के पास चार बॉन्ड होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैं कह रहा हूं चार बॉन्ड होते हैं। हाइड्रोजन भी बोलता है मेरे पास भी एक एक है, ये देखो, और ये कार्बन के पास भी एक होते हैं, ये देखो, दिख रहा है? तो आपको करेक्ट दिख गया सर, ये तो सिंगल बॉन्ड दिख रहा है, हमारे साथ तो स्कैम हो गया। ये एक सिंगल बॉन्ड, ये एक सिंगल बॉन्ड, ये एक सिंगल बॉन्ड और ये एक सिंगल बॉन्ड। दिखा दिखा तो सर ये जो गलती थी उसको हमने सुधार लिया, हमने सुधार लिया। अब आगे चलो <coughs> सर, फिर हमें पता है कार्बन भैया क्या करने वाला है, सिंगल बॉन्ड शेयर करता है, तो ये एक आ गया। अब सर एक ये रहा, एक ये रहा, दो का रखो, दो ऊपर रख दो, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब ऑक्सीजन के पास कितने होते हैं सर? हम सबने पढ़ा है ऑक्सीजन के पास छह होते हैं। जी बिल्कुल सर, बिल्कुल, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। अब हम जानते ही है कार्बन ऑक्सीजन के साथ क्या बना लेगा, डबल बॉन्ड। कितना बढ़िया बॉन्ड तैयार किया, देखो डबल बॉन्ड दिखा कि नहीं दिखा? ये सब दिख गया। अब आ जाओ इस ऑक्सीजन के पास, इस वाले ऑक्सीजन के पास चलो, बढ़िया दिख रहा है। ये ऑक्सीजन बोलता है मेरे पास छह होते हैं, कहता भाई तेरे पास तो आगे एक रखा है, मैं भी एक ही रखेगा बस, और एक पीछे रख लेगा क्योंकि छह होते हैं। हाइड्रोजन बोलता है मेरे पास तो एक ही है भैया, मेरे पास तो एक ही, क्या करें? तो ये कार्बन ने बोला मेरे को ज्यादा नहीं चाहिए मैम, मेरे को एक दे दो बस, एक इलेक्ट्रॉन दे दो, ठीक है। फिर ऑक्सीजन बोलता भाई एक तो तेरे साथ, बाकी क्या करूं? पीछे हाइड्रोजन बोलता मैं हूं ना, क्यों डर रहे हो? ये देखो सर, ये बन गया पूरा स्ट्रक्चर, और ये करेक्ट स्ट्रक्चर है, करेक्ट लुईस स्ट्रक्चर है सर, ये करेक्ट लुईस स्ट्रक्चर है। और अगर इसको शॉर्ट फॉर्म में बढ़िया तरीके से बनाएं, कोई भी इलेक्ट्रॉन ना दिखाएं, तो सर इस तरीके से दिखेगा ये, ठीक है, इस तरीके से दिखता है। और अगर इसका नाम देखें, इसका नाम वगैरह सब बताऊं मैं आपको, तो सर और प्यारा है ये।
सर आपने टेंथ में पढ़ा था सब इंपॉर्टेंट जो ऑर्गेनिक था, ऑर्गेनिक के अंदर था इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स करके, C H three C O O H, sir इसको एसिटिक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? एसिटिक एसिड। और अगर आईयूपीएसी के हिसाब से जाओगे तो इसको इथेनोइक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं सर? इथेनोइक एसिड कहते हैं। घबराना मत इससे, घबराना नहीं मतलब इससे। ये एसिटिक एसिड है और इसको अपन इथेनोइक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? इथेनोइक एसिड के नाम से जाना जाता है। कोई दिक्कत? एक बार देख लो सर, सर देख लो। <coughs> गलती क्या थी, बस मैं आपको गलतियां बता देता हूं। एक ये गलती थी यहां पर, ठीक है, ये, उसके बाद लोन पेयर ये नहीं होता, ये भी नहीं होता, इधर पे भी एक नहीं दो लोन पेयर आते हैं, ये गलतियां थी थोड़ी सी, तो ये गलती अपन ने सब करेक्ट करके बढ़िया तरीके से बना दिया है, ठीक है। वो सब दिख रहे हैं ना, डॉट वगैरह सब दिख रहे हैं ना, ये ये लोन पेयर्स हैं, वो लोन पेयर्स याद रखना, लोन पेयर की गलती नहीं होनी चाहिए, लोन पेयर सारे दिखते रहने चाहिए क्योंकि लोन पेयर इंपॉर्टेंट है sir, sir lone pair important है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है लोन पेयर। चलो जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी <coughs> जल्दी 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 भाई, जल्दी जल्दी खत्म करेंगे। हो गया नोट डाउन पक्का? <coughs> चमका के नहीं चमका जल्दी बताओ, चमका के नहीं चमका जल्दी बताओ। चलो सर इसकी बारी, क्या बोल रहा है, आ जाओ। Apart from tetrahedral geometry, another possible geometry for CH4 is a square planar with the four hydrogen atom at the corner of the square and the carbon atom at its center. Explain why CH4 is <coughs> थोड़ा पानी पी लें सर, क्या बहुत देर से बोल रहे हैं ना, इसलिए थोड़ा बहुत हो जाता है। क्या कह रहा है, CH4 का स्क्वायर प्लानर नहीं होता। क्यों नहीं होता स्क्वायर प्लानर? तो देखो ना सर, सर सबसे पहली बात मैंने आपको क्या पढ़ाया था सर, अगर हाइब्रिडाइजेशन sp3 है तब होता है सर जी टेट्राहेड्रल, ठीक है, और अगर हाइब्रिडाइजेशन dsp2 है तब होता है सर जी स्क्वायर प्लानर। हाँ, तो यह बात कंफर्म है कि अगर CH4 को स्क्वायर प्लानर बनाना है तो हाइब्रिडाइजेशन ये होनी चाहिए। मैंने कहा ठीक है देख लेते हैं भाई को, भाई को पकड़ के ले आओ। कार्बन क्या होता है? सिक्स, यही होता है, हम सब जानते हैं। एस में एक डब्बा और पी में तीन डब्बे। चलो हम जानते हैं सब लोग सर, दो इलेक्ट्रॉन मतलब ऐसे, दो इलेक्ट्रॉन मतलब ऐसे, और दो है मतलब ऐसे, क्योंकि हुंस भाई ने बोला था पहले सबको सिंगल भरना फिर डबल करना। चलो सर, सर फिर हमने पढ़ा है फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, इसमें जो वैलेंस शेल होता है, वैलेंस शेल कौन सा है सर? सर वैलेंस शेल बताइए। सर ये है वैलेंस शेल। इस वैलेंस शेल में सारे इलेक्ट्रॉन्स को अकेला किया जाता है। क्या किया जाता है? अकेला। क्यों? क्योंकि बॉन्ड बनाने के लिए। क्या बनाने के लिए? बॉन्ड। तो ये देखिए, ये तो अकेले हैं, अब इसको बोला जाता है चल बेटा आगे, टेरेन टेरेन। तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में क्या होने वाला है, ध्यान से देखेंगे। सर इससे कोई नहीं छेड़ेगा, इसको क्यों नहीं छेड़ा, इसको क्यों नहीं छेड़ा पहले ये बताओ, इसको क्यों नहीं छेड़ा है पहले ये बताओ। इसको इसलिए नहीं छेड़ा है, रीजन है उसके पीछे, रीजन है उसके पीछे उसको क्यों नहीं छेड़ा है, क्योंकि सर वो वैलेंस शेल नहीं है। वैलेंस शेल ये था, वैलेंस शेल कौन था? ये वाला वैलेंस शेल था। ये क्या था? Valence shell. एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन्स आगे तब जाता है जब वो वैलेंस शेल में हो, बस ये वाले को मत छेड़ना, नहीं तो भाई बंदूकें चल जाएंगी, फिर मुझसे मत कहना। चलो ये एक ही डब्बा और ये तीन डब्बे, ठीक है। अब ध्यान से देखो, आप ध्यान से देखना, यहां पर कितना है? सिंगल बचा, यहां सिंगल, यहां सिंगल, यहां सिंगल। अब कौन आने वाला है? सर कंपाउंड क्या बना रहे हो आप? सर जी सी एच फोर बना रहे हो क्या? ओके, तो सर हाइड्रोजन आएगा ना, तो बुलाना वाला हाइड्रोजन को डलते हैं क्या? पहला हाइड्रोजन यहां आएगा, दूसरा हाइड्रोजन यहां आएगा, तीसरा हाइड्रोजन यहां आएगा और चौथा हाइड्रोजन यहां आएगा। सर अगर ध्यान से देखो तो पहला हाइड्रोजन कहां आया है, वही आपका आंसर है। पहला हाइड्रोजन इसमें आया है और ये क्या है सर? ये तो एस है, तो पहली एस आई। फिर फिर हाइड्रोजन कहां आया है? पी में आया है सर। फिर दूसरा भी पी में आया, तीसरा भी पी में आया, तो टोटल कितने पी हो गए? तीन। सर तो हाइब्रिडाइजेशन क्या आई है सर? sp3, और sp3 का मतलब सर, सर टेट्राहेड्रल। क्या सर? टेट्राहेड्रल। बात समझ गए? sp3 मतलब टेट्राहेड्रल। सर इसमें कहीं पर डी का इन्वॉल्वमेंट नहीं आया, और अगर डी का इन्वॉल्वमेंट नहीं आएगा तो सर स्क्वायर प्लेनर नहीं हो सकता। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहां पर जो एंगल बनता है टेट्राहेड्रल का शेप देखा है आपने? टेट्राहेड्रल का शेप देखा है ना आप लोग ने? ऐसा, ऐसा, ऐसा और ऐसा। एंगल पता है ना आप सबको, मैंने पढ़ाया हुआ एंगल कितना होता है? एंगल 109.5 डिग्री, या कभी-कभी 28 मिनट भी लिखते हैं। और भैया स्क्वायर प्लेनर का एंगल कितना होता है? 90 डिग्री। और मैंने आपको पढ़ाया था जितना ज्यादा एंगल होता है, जितना दूर कोई होता है, रिपल्शन कम, रिपल्शन कम, स्टेबिलिटी ज्यादा, पढ़ाया था। यस यस पढ़ाया था, वही वही वही। इसीलिए सर सी एच फोर हमेशा टेट्राहेड्रल दिखाता है, ना कि स्क्वायर प्लेनर, ना कि स्क्वायर प्लेनर। ये बात आपको पता होनी चाहिए, ये बात आपको पता होनी चाहिए। चलो जल्दी नोट डाउन करो, फिर अभी देखते हैं कंप्यूटर साहब ने भी कुछ ना कुछ लिखा ही होगा, तो उनका भी पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो गुस्सा हो जाते हैं वो बहुत जल्दी, और वो गुस्सा हो जाते हैं तो फिर उनको मनाने में दिक्कत आती है बहुत जल्दी।
चलो जल्दी जल्दी <coughs> जल्दी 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 जल्दी। चमका के नहीं चमका? चमक गया ना, ठीक है, चलो क्लियर करें, ओके। <coughs> देखो electronic configuration of carbon same, हाँ हाँ ये नहीं है भाई, ये है, ठीक है। The orbital picture of carbon excited state, ये देखो excited state, two P X में वन, टू पी वाई में वन, टू पी जेड में वन, टू पी एक्स में वन, टू पी वाई में वन, टू पी जेड में वन। लेते चलो, पिक्चर लेना हो तो लेते चलो, कोई दिक्कत नहीं। वैसे ये मैंने पीछे दिलवा दिया आपको, जो मैंने हैंड रिटर्न में बनाया वही सेम है। चलो अब देखो, thus carbon atom undergo sp3 hybridization and forms tetrahedral structure. For square planar geometry, carbon atom should have dsp2 hybridization, but as carbon does not have d orbital, उसके पास d orbital है ही नहीं, d नहीं है तो कहां से ले आए, दूसरों के घर से चोरी कर लें क्या, हैं, चोर बना लो, नहीं है। It cannot undergo dsp hybridization, thus methane geometry cannot be square planar. और also in square planar the bond angle is 90 degree, मैंने कहा ही था। और भाई साहब के में क्या एंगल होता है भैया, क्या एंगल होता है आपको पता ही होगा। और जितना ज्यादा बॉन्ड एंगल होता है उतना रिपल्शन कम होता है। लिख लो यहां पर, बॉन्ड एंगल ज्यादा है तो रिपल्शन कम है, और अगर रिपल्शन कम है तो सर याद रखिए स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा है, स्टेबिलिटी ज्यादा है। ये मैं पढ़ाया हूं, ये मैं पढ़ाया हूं। देखिए, so the stability is not the because of repulsion between bond pair, so as per VSEPR theory methane tetrahedral structure is perfect, methane tetrahedral structure is perfect. चलो समझे क्या नहीं समझे? समझे? जल्दी बोलो, क्लियर है क्या नहीं है? समझ में आया कि नहीं आया? जल्दी बताओ, समझ में आया कि नहीं आया? और अगर आ गया है तो बोलो यस, बोलो यस, बोलो झकास सर एक तरफा। जल्दी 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 नोट डाउन करो, नोट डाउन करो, <coughs> नोट डाउन करो, नोट डाउन करो जल्दी। हम्म, हो गया? चलो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। समझ में आया ना क्यों नहीं लिया अपन ने? एक का 90 डिग्री, एक का 109 डिग्री के आसपास, तो सर वो ज्यादा ही होता है। चलो एक्सप्लेन। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, जल्दी क्वेश्चन पढ़ेंगे फिर अपन आगे बढ़ेंगे। जल्दी क्वेश्चन आप रीड करो थोड़ा क्वेश्चन, सर आप क्वेश्चन रीड करोगे तो ज्यादा बेटर है। फिर मैं बताऊं, मैं बताते जा रहा हूं, आप लोग आगे बढ़ते जा रहे हो। थोड़ा खुद से ट्राई करो, जितना ज्यादा आप ट्राई करोगे उतना फायदा होगा, जितना ज्यादा आप ट्राई करोगे उतना ज्यादा फायदा होगा सर, ये गारंटी है। क्या कह रहा है समझो।
Explain why BF2 molecule has a zero dipole moment although BH bond are polar. अरे सर ये बहुत इजी है। <clears throat> सर देखो, BE और जो H का बॉन्ड होता है डैम श्योर वो पोलार बॉन्ड होता है, डैम श्योर वो पोलार बॉन्ड होता है। वाई वाई क्योंकि दोनों के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है, बिकॉज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है। मानता हूं मैं आपकी बात, बिल्कुल सहमत हूं मैं आपकी बात से कि <coughs> एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, दूसरे की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, तो there must be a dipole moment, पक्का उसके अंदर डायपोल मोमेंट होगा, मैं मना नहीं कर रहा हूं, डायपोल मोमेंट होगा, नो डाउट डायपोल मोमेंट होगा। लेकिन, लेकिन सर बात समझिए, बात समझिए, सॉरी डायपोल मोमेंट नहीं होगा, पोलार मॉलिक्यूल होगा, ये पोलार होता है, डैम श्योर वो पोलार मॉलिक्यूल होगा, बीएच वाला पोलार मॉलिक्यूल होगा। लेकिन जब हम एक कंपाउंड में आते हैं, किसमें आते हैं बेटा, कंपाउंड में आते हैं, तो कंपाउंड में जब हम क्या नापते हैं, डायपोल मोमेंट। क्या नापते हैं, dipole moment, which is denoted by mu. तो सर उसमें सिर्फ हम ये नहीं देखते, हम उसमें सिर्फ ये नहीं देखते कि वहां पर पोलार बॉन्ड है, सिर्फ ये नहीं देखते पोलार बॉन्ड है, पोलार बॉन्ड देखा जाता है, लेकिन एक और चीज देखी जाती है डायरेक्शन, एक और चीज देखी जाती है डायरेक्शन, कि वो जो पोलार मॉलिक्यूल है उसका डायरेक्शन कैसा है। सर, सर मैंने आपको हमेशा बोला है, आपने देखा होगा क्रिकेट मैच देखते हो ना सर, सर उसमें बहुत बार यह बोला जाता है कि आपको जान नहीं लगानी है, आपको बहुत ज्यादा पावर हिट नहीं करनी है, आपको टाइमिंग करनी है, आपको टाइमिंग करनी है। अगर आपने फास्ट बॉलर की बॉल को सिर्फ डायरेक्शन भर दे दी, आपका काम हो गया सर, आपका काम हो गया। आपने एक ऑस्ट्रेलिया का मैच देखा होगा जब इंडिया को पाकिस्तान ने एक बार हराया था बहुत गंदे तरीके से, अभी हराया था, नहीं तो पाकिस्तान हरा नहीं पाई है इंडिया को, ना हरा पाएगी। अभी आप देख रहे हो वर्ल्ड कप में हालत खराब है, <coughs> इंडिया इंडिया चल ही रहा है। लेकिन वो एक मैच जो हुआ था अभी दो साल पहले, एक साल पहले आपको याद होगा, तो उसमें फाइनल्स में ऑस्ट्रेलिया ने उसका मैथ्यू वेड जो विकेट कीपर है, उनने शाहीन शाह अफरीदी को लपक के पेला था, खूब मारा था। कैसे मारा था आपने देखा होगा, सिर्फ कुछ नहीं कर रहा था वो, यॉर्कर लाइन डाल रहा था भाई साहब, हटके सिर्फ एकदम टक शॉट टक शॉट, फोर्स लगाने का ही नहीं। उसने कहा भाई डालो आप जितनी दम से डाल सकते हो, हम सिर्फ ऐसी जगह ढूंढेंगे जहां पर ऑलरेडी कोई अवेलेबल ही नहीं है। तो भैया हर जगह क्रिकेट में आपने देखा होगा पावर हिटिंग करनी नहीं है, क्यों करना है सर, टाइमिंग का खेल है, डायरेक्शन दिखाओ ना। खेल यहां पे भी वही है, बेचारा BeH2 डायरेक्शन में मर गया। कैसे मर गया डायरेक्शन में अभी बताता हूं, दो बैल लड़ेंगे अभी देखना। <clears throat> आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, बस जल्दी आ जाओ। <clears throat> हो गया, पहले इसको नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो इसको, फिर आगे बताता हूं कैसे हुआ, फिर आगे बताता हूं कैसे हुआ। ठीक है, करूं मैं? चलिए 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 चलिए, क्लियर कर दूं? क्लियर नहीं करते हैं सर, बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा। आ, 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 थोड़ा सा सर डायरेक्शन देते हैं अपन भी। लो यार सर आप भी नहीं मान रहे हो। पहले इसको थोड़ा सा शॉर्ट करते हैं, ओहो, और इसको लेके चलते हैं ऊपर। हाँ ये बढ़िया काम है, काय को अपन हटाएं। चलिए अब देखो सर, इसका बॉन्ड बनाओ, BeH2, यही है। सर मैं आपकी बात से सहमत हूं, दोनों के दोनों पोलार हैं, ये भी पोलार है, देखो बाहर की तरफ डायरेक्शन है, ओके, ये भी पोलार है, बाहर की तरफ डायरेक्शन है, लेकिन सर अब फंस गए आप। अगर मैं बीच में खड़ा हूं, मुझे यहां से भी कोई खींच रहा है, यहां से भी खींच रहा है, दोनों खींचेंगे, कहीं जाऊंगा क्या? नहीं जाऊंगा, क्योंकि सर दोनों फोर्सेस, दोनों फोर्सेस इक्वल हैं एंड ऑपोजिट है, और आप जानते हो equal and opposite cancel each other, equal and opposite cancel each other, और जब एक दूसरे को कोई कैंसिल करेगा तो सर डायपोल मोमेंट कितना आएगा? सर डैम श्योर इसका डायपोल मोमेंट जीरो होगा। चमका के नहीं चमका? एक तरफा क्वेश्चन था सर, एक तरफा क्वेश्चन था, कोई दिक्कत की बात थी नहीं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं थी, एक तरफा क्वेश्चन था, एक तरफा, बोले तो झकास, बोले तो झकास, ठीक है, कोई दिक्कत? जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए, कोई प्रॉब्लम हो तो। मेरे हिसाब से तो क्लियर है, मेरे हिसाब से तो क्लियर है। <coughs> जल्दी बोलो, क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है कि नहीं है? जल्दी, यही चीज तो आपको पता करनी थी, जल्दी लिखो, फिर अपन देखते हैं कंप्यूटर साहब ने क्या बताया। क्लियर है? बस अपोजिट डायरेक्शन के चलते डायपोल मोमेंट जीरो हो गया। डायपोल मोमेंट क्या हो गया? जीरो हो गया। करें क्लियर? करें? चलो सर, सर कर दो ना, आ जाओ आगे। देखो Lewis structure of BH2 is, यही तो है, central atom is not having any lone pair but two bond pair, thus its shape is AB2, मतलब लीनियर शेप रहेगा। और ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए सर, एक चीज वही वाली बात है, यहां पर ये बॉन्ड्स गलत लिखे हुए हैं, थोड़े से बॉन्ड्स ये गलत लिखे हुए हैं, थोड़ा देख लीजिएगा। कहां गया, कहां गया भैया, मेरे को तो वही नहीं मिल रहा कलर। हाँ, थोड़े से ये बॉन्ड्स गलत लिखे हैं, थोड़े से ये बॉन्ड्स गलत लिखे हुए हैं, मैंने बॉन्ड वाला आपको पीछे समझा दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्शन बता देता हूं बस मैं आपको। हाँ हाँ, अब मैं इसको मिटाऊंगा तो पूरा ही मिट जाएगा। चलो चलो कोई नहीं, एक और बार कर लेते हैं, क्या दिक्कत है, इतनी टेंशन की बात थोड़ी है। डबल बॉन्ड नहीं बनाता भैया, वो थोड़ा सा डबल बॉन्ड आ गया होगा, उसकी प्रॉब्लम मत लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, होता है कभी कभी। ये देखिए इस तरीके से आप देखिए, thus the dipole moment of beryllium और is equal and opposite in direction nullified one another. एक दूसरे को कैंसिल करेंगे और जब कैंसिल करेंगे तो इसका डायपोल मोमेंट कितना आएगा, जीरो आएगा। कितना आएगा सर, जीरो आएगा। यही तो अपन बोल रहे थे, यही तो अपन ने बोला था, यही सारी चीज अपन देख रहे थे। कोई दिक्कत की बात, कोई दुख, कोई दर्द, मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। चेक करिए, जल्दी चेक करिए, जल्दी जल्दी जल्दी। कोई दिक्कत हो तो बताओ, कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ, जल्दी बता दो बस दिक्कत हो तो। क्लियर है, पक्का, कंफर्म? चलिए जल्दी नोट डाउन करो। इसको हटाने का है क्या भाई, पूरा नहीं हटाऊंगा नहीं तो वो जो गलत लिखा हुआ है थोड़ा सा वो दिख जाएगा, ठीक है, फिर आपको लिखने में आसानी नहीं होगी। ये लो, अब लिख सकते हो आप अच्छे से, अब लिख सकते हो। हुआ? जल्दी स्क्रीनशॉट, क्लियर है? चलिए चलो अगला क्वेश्चन क्या है सर? बढ़िया क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है, इसके लिए मुझे पीछे जाना पड़ेगा। पीछे कहां जाना है? अरे मतलब बैक स्लाइड में यार, तुम भी कहां लगे रहते हो। अब देखिए, which out of NH3 and NF3 has high dipole moment and why? Sir ये क्वेश्चन मैंने आपको क्लास में भी करवाया है, क्लास में इन द सेंस जब मैं आपको कंसेप्ट वीडियो पढ़ा रहा था ना, तब भी ये करवाया था। <coughs> बोलते हैं आगे हो जाए, चलो सर, चलो सर, सर सर चलो चलो, बस लास्ट क्वेश्चन है बेटा, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद आज समाप्त करेंगे। NH3 और NF3। वैसे आप लोग वोटिंग करो, चलो वोटिंग करो, किसका डायपोल मोमेंट ज्यादा होगा, जल्दी वोटिंग कर दो सर, फिर मैं बताता हूं, जल्दी वोटिंग कर दो। <coughs> इसको वोट करने वाले थम्स अप करेंगे, इसको वोट करने वाले डबल थम्स अप करेंगे। जल्दी भैया, जल्दी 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 कर दिया। अब मेरी बारी, आ जाओ सर। मेरे हिसाब से आपको लग रहा होगा कि सर इसका डायपोल मूवमेंट ज्यादा होगा क्योंकि भैया फ्लोरीन, और फ्लोरीन जो होता है ना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, इसीलिए डायपोल मोमेंट इसका ज्यादा होगा। लेकिन मैंने अभी आपको समझाया सर, पावर हिटिंग नहीं करनी, कभी-कभी लंका लग जाती है। अगर आप टाइमिंग के साथ जाएंगे, सिर्फ डायरेक्शन देंगे, आप हमेशा रन्स खाएंगे, रन्स खाएंगे नहीं रन्स बनाएंगे, ठीक है। चलिए आ जाइए NH3 पे बात करते हैं। आओ सर नाइट्रोजन के पास होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन। कितने होते हैं सर? पांच। पांच बोले तो एक तो लोन पेयर होगा बाबा, ठीक है, लेकिन लोन पेयर का ये नीचे नहीं होने का, इसको ऊपर बनाने का बिल्कुल ऐसे क्यूट वाला। चलो भाई पिंकी पोंकी को ले आए, ये एक हाइड्रोजन आ गया है, ये दूसरा हाइड्रोजन आ गया है, ये तीसरा हाइड्रोजन आ गया है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? चलो अब इधर देखते हैं, इधर आएंगे, आ, ये ले लो, इसके पास भी पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं ऐसे। बस फर्क क्या है, बस फर्क क्या है, फर्क ये है कि सर इसके पास हाइड्रोजन ना होके कौन है, फ्लोरीन है। चलो मुझे बस ये बताओ <coughs> मुझे बस ये बताओ सर, इधर पे नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि हाइड्रोजन? सर कॉमन सेंस वाली बात है, नाइट्रोजन ज्यादा है तो जो बॉन्ड बनेगा वो किस डायरेक्शन में होगा? सॉरी बॉन्ड नहीं, डायपोल वाला किस डायरेक्शन में होगा? नाइट्रोजन की तरफ। तो चलो एक नहीं सर व्हाइट से बनाएंगे, व्हाइट से बनाएंगे, व्हाइट का यूज नहीं किया है। ये, ये और ये दिखा, और लोन पेयर का कहां होता है? ऊपर की तरफ। सर ये देखिए सर, ये तीनों भी एक ही डायरेक्शन में है और ये भी इधर ही वाले डायरेक्शन में, तो ये एक दूसरे को कैंसिल नहीं कर रहे। सर इसका डायपोल मोमेंट सबसे ज्यादा है सर, समथिंग टू पॉइंट कुछ डेबाई, लेट सपोज 2.5 डेबाई, कितना ले लिया 2.5। डायरेक्शन देखो ना सर, हाँ, और ये भी है, कोई किसी को कैंसिल थोड़ी कर रहा है। आप चलें उधर, उधर देखो, उधर देखो, किधर, चलो चलो चलो। अब बताओ सर, सर नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि फ्लोरीन? सर अभी तो बोला था सबसे दोगला आदमी तो यही है। चलो भाई दोगला भाई के बाद ऐसा ऐसा होगा तो कहां की तरफ? नीचे सर, नीचे सर, नीचे, और ये कहां होगा? ऊपर। अब देखो ये कहां खींच रहा है? इधर, और ये तीनों कहां खींच रहे हैं? इधर। तो देखो जब ये ऐसे खींचेंगे तो ये बीच वाला कहीं जाएगा क्या? नहीं जाएगा सर। तो इसका डायपोल मोमेंट इसके कंपैरिजन में बहुत कम होगा, लगभग बोलूं तो 0.2 डिबाई। सर क्या कहा था मैंने, सारा खेल डायरेक्शन का है, सारा खेल किसका है? डायरेक्शन का। अगर आप सही डायरेक्शन में हो तो सर आपका <coughs> डायपोल मोमेंट ज्यादा होगा, और अगर नहीं हो तो आपका डायपोल मोमेंट क्या होगा? कम होगा सर। इधर पे अगर आप देखें तो सही डायरेक्शन में, इसलिए डायपोल मोमेंट ज्यादा, इधर डायरेक्शन उल्टा हो गया सर, इसीलिए डायपोल मोमेंट कम हो गया सर जी। क्या हो गया सर जी? कम हो गया है। जल्दी नोट डाउन करिए। तो यह बात कंफर्म है कि dipole moment of dipole moment of ammonia is more as compare to, हाँ हाँ फिर गलत लिख दिया, as compare to NF3, as compare to NF3।
ये चलो जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, बस खत्म पे है, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी जल्दी। ओके हो गया, पक्का क्लियर है? स्क्रीनशॉट लो जल्दी, डन। चलो <clears throat> आ जाइए। Nitrogen atom is the central atom of NF3 as well as as well as NH3। एक मिनट रुकिए, मुझे इसकी जरूरत पड़ेगी अभी। Nitrogen atom is the central atom of NF3 and NH3। देखिए सर, दोनों का सेंट्रल एटम है। Central atom has one lone pair and तीन बॉन्ड पेयर। दोनों के पास एक लोन पेयर और तीन बॉन्ड पेयर है। As fluorine has more electronegative than hydrogen atom, NF3 should have higher dipole moment than NH3। ऐसा मेरे को भी लग रहा था। But the dipole moment of NH3 is 1.46। Sir ये 1.46 है, मैंने कुछ ज्यादा वैल्यू लिख दी है, लेकिन मैंने तब भी बोला था अप्रॉक्स वैल्यू है, मैंने तब भी बोला था अप्रॉक्स वैल्यू है। 1.4 डायोप्टर, डायोप्टर नहीं डिबाई। उसके बाद नीचे वाले देखिए कितनी है, 0.24, लगभग देखिए 0.2 डिबाई। कोई दिक्कत? आगे देखिए, it is clear from the direction of dipole moment of individual bonds in NF3 and NH3। Sir सारा खेल डायपोल का है, सारा खेल किसका है? डायपोल। और डायपोल कब आएगा? जब डायरेक्शन बढ़िया होगा। क्या बढ़िया होगा सर? डायरेक्शन बढ़िया होगा। क्या बढ़िया होगा? डायरेक्शन। चलिए फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। क्या लेंगे सर? जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी लीजिए, जल्दी लीजिए स्क्रीनशॉट, जल्दी लीजिए स्क्रीनशॉट, जल्दी। हो गया? पक्का पक्का? जल्दी स्क्रीनशॉट करूं क्लियर? चलो एक इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लिया? ये देखो दिख रहा है, सेम डायग्राम पीछे से कॉपी करिए, देखिए टेरेन टेरेन ऐसा। As both the nitrogen H and in the same direction, it adds to the bond movement of the lone pair, while NF N in the opposite direction, so they are partially cut the bond movement of lone pair, thus dipole moment of NH3 is higher than that of NF3. ये क्या था? ये एक दूसरे को कैंसिल कर रहे थे, लेकिन ये एक डायरेक्शन में मिला रहे थे, इसलिए इसका डायपोल मोमेंट ज्यादा है और इसका डायपोल मोमेंट कम है। ठीक है, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, चलिए क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? पक्का? स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लो। ले लिया, ठीक है सर। पीछे वाला ले लिया था ना, वो एक बार और देख लो, ये वाला और अच्छे से ले लो, ये काम का है, बहुत ज्यादा काम का है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। अरे यार अब तो समाप्त, ठीक है सर। 24 क्वेश्चंस हो चुके हैं, अभी भी 16 क्वेश्चन बाकी हैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कल वाले में सारे निपटा दूं। और अगर आज सारे क्वेश्चन समझ में आया तो एक बार थम्स अप हो जाए, भैया चमका के नहीं चमका। अगर चमक गया हो तो लिख दो एक बार चमक चुका है सर, एक नंबर चमक चुका है, ठीक है। बाकी अपनी बात हुई थी कुछ कि सर जम के पढ़ाई करेंगे। क्यों करेंगे जम के पढ़ाई? क्योंकि अपन को इधर पे थोड़े से अपने नाम को दर्ज कराना है, और अगर 70 आउट ऑफ 70 लाना है तो पढ़ाई में जान लगानी पड़ेगी, बहुत ज्यादा लगानी पड़ेगी। साथ ही साथ आपको पता ही है Magnet Brains के दो चैनल हैं, English medium as well as Hindi medium. दिख ही रहा है इंग्लिश मीडियम में सीबीएसई भैया क्लास 11th और 12th के लिए Chemistry रोज मैं आपसे मिलता हूं, साथ ही साथ सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं सर, जाइए पढ़िए, <laughs> जम के पढ़िए। और स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई और ओलंपियाड जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं सर, पढ़ना पड़ेगा, सब मिलेगा, बाकायदा मिलेगा। और हिंदी मीडियम में भी सीबीएसई, कोई आपका फ्रेंड हो तो उसको बोलिए बेटा आजा साथ में पढ़ेंगे, झमाझम पढ़ेंगे। यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और एमपी बोर्ड सारे कोर्सेज अवेलेबल है, बढ़िया तरीके से अवेलेबल है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पक्का कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए सर, साथ ही साथ सारे नोट्स अवेलेबल है भाई, और क्या चाहिए? E-Books अवेलेबल है सर, कहां मिलेंगे भैया? डिस्क्रिप्शन में देखो ना, लिंक अवेलेबल है, जल्दी जाओ, नीचे मिल जाएगी। और सर सब कुछ 100% क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री। मैंने आपको कहा है <coughs> ये बस खत्म होने वाला है, इसके बाद जो नया चैप्टर चालू करेंगे वो करेंगे आपके पसंदीदा, जो हमने पोल करवाया था उसमें आप लोग ने चूज किया थर्मोडायनामिक्स को, इसके बाद मिलेगा थर्मोडायनामिक्स, एक तरफा मिलेगा सर, बहुत मजेदार चैप्टर है। मैंने कह दिया ना मजा आएगा आपको, मतलब आएगा। तो आपको बस रोज आना है, सेम टाइम सेम जगह आके मिलना है मुझसे, और काम बिल्कुल बराबर होने वाला है। तो मिलते हैं आपका कल, कितने बजे? इतने टाइम पे, कहां पे? यहीं पे, किसके साथ? मेरे साथ। और कल देखेंगे सर इसका लास्ट पार्ट 3। कोशिश मेरी पूरी है कि कल मैं पूरा निपटा दूं, ठीक है। तो कल मिलते हैं एक और फिर परसों से थर्मोडायनामिक्स, ठीक है। चलिए तब तक के लिए bye bye, thank you so much.